जय हिंद सभी साथियों को, उम्मीद है कि आप बेहतर होंगे, शानदार, मस्त, जबरदस्त होंगे। तो भैया आज की क्लास जो है साइंस स्पेशल है, सत्तर शानदार सवाल आपके सामने होने वाले हैं, जिस सवालों में बिहार पुलिस कांस्टेबल के कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन को रखे गए और इसके अलावा वो सवाल भी चुन चुन के रखे गए हैं जो साइंस जो है साइंस सब्जेक्ट में फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के विभिन्न चैप्टरों, अति महत्वपूर्ण जो चैप्टर कहा जाए, एक तरह से आज की क्लास के बाद आपको एक अंदाजा हो जाएगा कि बिहार पुलिस कांस्टेबल का जो आगामी जो पेपर होने वाला है उसका स्तर क्या रहेगा। हमने आपको हर तरह के पेपर दिखाए कि बिहार पुलिस कांस्टेबल में कठिन पेपर कैसा हुआ था, इजी पेपर कैसा हुआ था, और ये वो मॉडरेट लेवल है जिस लेवल का पेपर है। इसमें आप कठिन सवाल भी देखेंगे, इजी सवाल भी देखेंगे, यानी ऐसा ही बिहार पुलिस कांस्टेबल का कुल मिला के एग्जाम होने वाला है। तो अगर सच में आपको वर्दी पाने का जुनून है और वर्दी चाहते हैं कि आपके कंधे पे सजे और हैट लगा के, टोपी लगा के आप माँ बाप के सामने, तो आप सभी का स्वागत है आज की क्लास में। रीमा भारती, सभी लोग, हाँ सभी का स्वागत है। अरुंधति हैं, सोनल हैं, निकिता हैं, अनीता हैं, संदीप जी हैं, आशीष हैं, सभी का स्वागत है आज शाम की क्लास में। तो लेकर चलते हैं आज की क्लास, जिसमें कुछ बेहतर टॉप सेवेंटी क्वेश्चन, वैसे क्वेश्चन तो मैंने कुछ एक्स्ट्रा भी रखे हैं कि कभी अगर मन किया कुछ एक्स्ट्रा पढ़ाने का तो भी काम चलेगा। पहला क्वेश्चन आपके सामने आया है, इसका जवाब दीजिएगा। पूछा है कि अंडा देने वाला स्तनधारी कौन सा है? आप जवाब दें कौन सा है अंडा देने वाला स्तनधारी, ठीक ना। चार ऑप्शन है, गिब्बन है, वेल है, हिप्पोपोटामस है और इकिडना है। आप जानते हैं जो स्तनधारी होते हैं, स्तनधारी की खासियत होती है ये बच्चे पैदा करते हैं, ये बच्चे पैदा करते हैं। दूसरी बात होती है ये दूध पिलाते हैं, ये अपने संतान को क्या पिलाते हैं? संतान को दूध पिलाते हैं, यानी मैमरी ग्लैंड इनमें पाया जाता है। और तीसरी खासियत होती है इनके त्वचा पर बाल पाए जाते हैं। त्वचा पर क्या पाए जाते हैं? बाल पाए जाते हैं। एक ये है कि त्वचा पर बाल पाए जाते हैं, संतान को दूध पिलाते हैं, बच्चे पैदा करते हैं, लेकिन अंडे देते हैं, ये उल्टा है, ठीक है। तो आज की क्लास जो है इसमें ये जवाब है कि अंडा देने वाला एकिडना है। सभी ने ए ऑप्शन जिन लोगों ने चुना है उसका सही है, पीयूष तिवारी, अनीता का, ठीक है। ध्यान दीजिएगा भैया निक्की, क्या होगा इसका सही जवाब? ए। सर कितना सही हो जाएगा? देखिए सिलेक्शन तो साइंस दिलाएगा, क्योंकि आप जानते हैं एक बार जो लोग आइडिया लगाना चाहते हैं उनको बस इतना बता दूं कि G K G S plus current affair से आपके पास पैंतालीस क्वेश्चन आने हैं और साइंस से आपके पास जो क्वेश्चन की श्रृंखला है वो चालीस तीस है। इसके अलावा आप जानते हैं हिंदी और इंग्लिश से जो आपके पास क्वेश्चन आने हैं वो पंद्रह आने हैं और इसके अलावा मैथ से जो क्वेश्चन आने हैं वो लगभग दस के करीब आने। ये सौ क्वेश्चन की श्रृंखला है, ठीक ना। इसमें आपको ये याद रखना है कि अगर आप पहला चरण पार करना चाहते हैं तो आप एकदम सेफ जोन में, अगर अठारह मार्क्स लाते हैं तो सेफ जोन में रहेंगे, अदरवाइज पचहत्तर प्लस ही लेकर चले। दूसरे क्वेश्चन को मैं दे रहा हूं आपके सामने, ये सवाल देखिएगा क्या हो रहा है, साउंड गोगा कर, एक बार फिर से हम देख लेते हैं। ठीक, चलिए दूसरा सवाल देखिएगा, गाय का दूध क्या है? ठीक है, हाँ, गाय का दूध में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है, एक बार जवाब दीजिए, तब तक मैं इसका सही करता हूं। ठीक है, गाय के दूध में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है, कितनी वसा होती है, इसके बारे में याद रखिएगा। क्या होगा इसका सही जवाब? देखिए बिहार पुलिस कांस्टेबल का एक क्वेश्चन आया हुआ था गाय के दूध से। तो एक आप जानते हैं एक गाय अलग अलग जवाब, पीला नहीं होता, कम वसायुक्त होता है, ज्यादा वसायुक्त होता है। तो अगर गाय की तुलना भैंस से करें तो गाय में यानी काऊ के दूध में तीन से सात प्रतिशत जो होता है, तीन से चार प्रतिशत वसा होता है। जबकि अगर हम बात करें भैंस के दूध में तो भैंस के दूध में भैंस सात से आठ प्रतिशत की वसा होती है। और एक और बात याद रखिएगा, भैंस के दूध में एक प्रोटीन पाया जाता है जिसका नाम है केसीन, जबकि गाय के दूध में कैरोटीन प्रोटीन पाया जाता है जो गाजर में मिलता है। और जो पीला दूध होता है, जैसे एक दूध होता है कोलोस्ट्रम, जब संतान उत्पन्न होता है तो संतान के बाद माँ का प्रथम गाढ़ा पीला दूध जो होता है ना, गाढ़ा पीला दूध, उसी को कोलोस्ट्रम कहते हैं। और इसी कोलेस्ट्रम में आप जानते हैं, हाँ, इम्यूनोग्लोबिन्स जी पाया जाता है जो बीमारियों से लड़ने का काम। तो सही जवाब यहाँ पर है कम वसायुक्त होता है। अगर आपसे पूछे कि पहली प्रथम जेनेटिक मॉडिफाइड काऊ कौन सी है, तो एक गाय है जिसका नाम है रोजी गाय। ये पहली ऐसी गाय है जिसको जेनेटिक मॉडिफाई करके बनाया गया था। तो ध्यान दीजिएगा, हर तरह के सवाल मैंने यहाँ पे कराए। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, अब ये क्वेश्चन जो है पूछा हुआ है आपके सामने, देखिएगा, उल्लू की आंख में पाई जाती है केवल कौन सी कोशिकाएं पाई जाती है उल्लू की आंख में? और उल्लू आप जानते हैं एक रात्रिचर जीव है, और रात्रिचर यानी रात में देखने वाली चीजें जो होती हैं वो श्वेत और श्याम होती हैं, यानी ब्लैक और व्हाइट होती है। रात में हमें किस तरह की वस्तु दिखाई देती है? Black and white. ये आर्टिफिशियल लाइट, यहाँ पर अलग अलग तरह के लाइट लगे हैं जिससे आप रेड देख पा रहे हैं। अगर अगर हम कहें कि चांद, सूर्य की रोशनी, चांद चांद की रोशनी में देखा जाए तो ब्लैक एंड व्हाइट देखेंगे। और रात्रि जो श्वेत और श्याम दृष्टि होती है ना, आप जानते हैं आंखों में जो रेटिना होती है, सभी लोग जानते हैं ना रेटिना, दृष्टि पटल जिसको कहते हैं, इसमें दो सेल पाई जाती है। इसी में एक सेल पाई जाती है जिसका नाम है रॉड सेल, हिंदी में इसको कहते हैं सलाका कोशिका। तो जो सलाका कोशिका होती है यही ब्लैक एंड व्हाइट विजन के लिए होती है, इसी से ब्लैक एंड व्हाइट विजन देखा जाता है। तो ये रॉड सेल जो है यानी जो सलाका कोशिका है यही उल्लू के आंख में पाई जाती है। जबकि दूसरी सेल जो होती है ना कोन सेल, इससे रंगीन दृष्टि को देखते हैं, रंगीन दृष्टि को तो सभी को ध्यान देना है। रंगीन दृष्टि देखना है तो कोन सेल और सलाका कोशिका से आप रात में देख सकते हैं। और रोडाप्सिन पिगमेंट पाया जाता है, इसमें कौन सा पिगमेंट पाया जाता है? रोडाप्सिन पिगमेंट पाया जाता है। और एक और बात याद रखिएगा, विटामिन ए की कमी से जो रतौंधी होता है मनुष्य में, रतौंधी, वो इसी इसी सलाका कोशिका ही को ही प्रभावित करता है। ठीक है, तो सारी चीजें हैं, अगर स्क्रीनशॉट लेना हो तो आप ले सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पर एक सवाल आपसे पूछा हुआ है, हाँ राजा अनीता पीयूष देखेंगे, बहुत जबरदस्त सवाल है, सभी के जवाब आने चाहिए। किस पदार्थ के परिवहन के लिए पौधों को ऊर्जा चाहिए? ध्यान दीजिएगा, परिवहन की बात किया, और आप जानते हैं परिवहन के लिए दो सेल होते हैं, जाइलम और फ्लोएम। जाइलम किसका संवहन करता है सभी लोग बताएं? जल का। और फ्लोएम किसका संवहन करता है? सभी ने पढ़ा है, जाइलम किसका संवहन करता है? जल का, और एक दिशा में करता है, एक दिशा में, एक दिशिक। और दूसरा है फ्लोएम, ये हाँ ये सुक्रोज का करता है या भोज्य पदार्थ का करता है, ये द्विदिशिक, दोनों दिशाओं में करता है। तो अगर आपसे पूछा जाए तो इसमें पानी का क्या, पानी के संवहन के लिए कुछ नहीं चाहिए, खनिज के संवहन के लिए भी कुछ नहीं चाहिए। तो पानी और खनिज का जो संवहन होता है ना, परिवहन दो प्रकार, एक परिवहन हो गया जिसको हम कहते हैं पैसिव ट्रांसपोर्ट, पैसिव ट्रांसपोर्ट, और दूसरे को हम कहते हैं एक्टिव ट्रांसपोर्ट। तो जो पैसिव ट्रांसपोर्ट है ना, इसमें पानी हो गया और साथ में मिनरल्स हो गए, खनिज हो गए, खनिज। और ये जो हो गया इसमें सुक्रोज पाया जाता है। क्या पाया जाता है? सुक्रोज। तो इसका सही जवाब सुक्रोज। सुक्रोज के, हाँ बिल्कुल, एक्टिव एंड पैसिव, बिल्कुल निशा, एक्टिव एंड पैसिव, ठीक है। एक्टिव जो ट्रांसपोर्ट होता है इसमें ए टी पी खर्च होता है। देखिए पैसिव ट्रांसपोर्ट ज्यादा से कम की ओर, उच्च सांद्रता से कम सांद्रता की ओर होता है, ध्यान दीजिएगा। तो जब भी भी कोई वस्तु को उच्च सांद्रता से निम्न सांद्रता की ओर जानी हो तो वहां पर पैसिव ट्रांसपोर्ट, ठीक है। आज जब उसको कम से ज्यादा के तरफ जाना हो, यानी निम्न सांद्रता से उच्च सांद्रता के तरफ जाना हो, तो यहां से जब उच्च सांद्रता के तरफ जाना होगा ना, तो यहाँ एक्टिव ट्रांसपोर्ट चाहिए। कुल मिलाकर देख लीजिए इसमें क्या है, वस्तु को नीचे से ऊपर लेके जाना है और इसमें पहाड़ पर से वस्तु को नीचे गिराना है। तो पहाड़ पर से किसी वस्तु को गिराएंगे तो आसानी से नीचे चला आएगा, लेकिन जब किसी वस्तु को नीचे से ऊपर भेजेंगे तो एनर्जी चाहिए। तो भैया सभी लोग एक बार सेशन को शेयर कर देंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने पूछा हुआ है, और ये क्वेश्चन भी बिहार पुलिस कांस्टेबल का है। पूछा है एडिटिव भोजन में होता है। आप जानते हैं भोजन में अगर कोई चीज मिलाते हैं, सवाल देखिए कैसा आया हुआ है, तो वो क्या होगा। एडिटिव मतलब जैसे हमने चिप्स बनाए, कुरकुरे बनाए या कोई भी पदार्थ बनाया, उसमें जो चीजें मिलाते हैं वो क्या होती है, नो विटामिन भी नहीं होती, ना खनिज होती है, ना रोगनाशक होती है। खनिज और रोगनाशक होते हैं दोनों, एक तरह से ध्यान दीजिएगा, रोगनाशक और खनिज होते हैं। क्यों? उसमें कुछ भी, हाँ कुछ भी एक एडिटिव भोजन जो होते हैं, या तो वो किसी बीमारी के लिए या किसी खनिज को जोड़ते हैं, ठीक ना। एक सवाल और पूछा, फुफुंदू या फुफुंदी, आप जानते हैं इसका उदाहरण मशरूम है। मशरूम सभी ने पढ़ा होगा, मशरूम एक प्रकार का क्या है, कवक। तो ये पूछा है कवक क्या होता है, परजीवी है, सेप्रोट्रॉपिक है, उत्पादक है, इसको कहते हैं विषम। जवाब आपका सही आना चाहिए और सभी के जवाब अभी तक जिस इस क्लास में जितने लोगों ने रिप्लाई नहीं दिया वो भी रिप्लाई करें। सही जवाब क्या है भैया? गुड इवनिंग, गुड इवनिंग सभी दोस्तों को जो नए जुड़े हैं। हाँ पूजा सी एन सी बिल्कुल, यहाँ पे जो सही जवाब है ना वो सेप्रोट्रॉपिक है, परजीवी नहीं है। फुफुंदू किसी के ऊपर पाया जाए ये जरूरी नहीं, जो ऊपर पाए जाते हैं वो रोग काज करते हैं। ऐसे अगर देखा जाए सामान्य तरीके पे तो मृतोपजीवी, विषम पोषी है, मृतोपजीवी है, ठीक है। सेप्रोट्रॉपिक का मतलब एक तरह से मृतोपजीवी होता है, ठीक है। तो इसका सही जवाब बी होगा, क्लियर। और एक सवाल और पूछा है, और ये सवाल जब भी आपसे पूछे कि शैवाल जल, शैवाल है, जल पक्षी है, बड़ी मछली है, छोटी मछली से बनी आहार श्रृंखला में डी डी टी, जलीय पक्षी, डी डी टी, हाँ पूछा हुआ है कि डी डी टी का सांद्रण किस जीव में सबसे अधिक होगा। तो एक बात समझिए, सबसे नीचे क्या होगा, शैवाल होगा। शैवाल को खाने वाला कौन होगा, तो शैवाल को खाने वाली होगी छोटी मछली, और छोटी मछली को कौन खाएगा, तो छोटी मछली को बड़ी मछली खाएगी, और बड़ी मछली को कौन खाएगा, तो बड़ी मछली को खाने वाला है जलीय पक्षी।
तो जाहिर सी बात है कि जो सांद्रता होगी नीचे से ऊपर की ओर बढ़ती जाएगी। देखिए ये शैवाल है, शैवाल को आप देखिए छोटी मछली, बड़ी मछली और ये है जलीय पक्षी। तो पक्षी में सांद्रता जो है पच्चीस पी पी एम की, और इसमें सांद्रता बड़ी मछली में दो पी पी एम की है और इसमें सांद्रता ज़ीरो पॉइंट फाइव पी पी एम की है। और जू प्लैंकटन में देखिए कितने कम पी पी एम की है। और जो आप पानी जो जा रहा था खेतों से बह के प्रदूषण के कारण, उसमें जो सांद्रता है बहुत कम। तो जाहिर सी बात है कि नीचे से ऊपर जाने पर सांद्रता जो है ज्यादा देखने को मिलता है। तो जब भी क्वेश्चन इस तरह का बने तो एक शब्द पूछता है, ये क्वेश्चन किस टॉपिक का है, तो आप जैव आवर्धन के टॉपिक का, इसको नोट कर लीजिएगा। इसको प्रदूषण में बायो मैग्निफिकेशन अवश्य पढ़िएगा। आजकल ये टॉपिक ट्रेंड में है, आजकल इससे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो जलीय पक्षी में ए ऑप्शन होगा। क्लियर है? हाँ, डेली क्लास साइंस की जो होती है दिन में एक बजे होती है, याद रखिएगा। डेली क्लास की टाइमिंग क्या है? दिन में एक बजे की। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछते हैं। पूछा है वेलामेन कोशिकाओं की उपस्थिति का हाँ लक्षण जो है वो किससे जुड़ा हुआ है? The presence of velamen cell is characteristics of, और ये भी बिहार पुलिस कांस्टेबल का सवाल है। तो जब इस तरह का सवाल है, हाँ जो पी डी एफ है वो आपको कहाँ मिलेगा? MD Classes के टेलीग्राम चैनल पे मिलेगा। चलिए, तो इसका क्या होगा भाई? बीके का जीके नहीं चला, हाँ आज थोड़ा सर का स्वास्थ्य थोड़ा गड़बड़ है। तो यहाँ पे क्या होगा? हेलोफाइट्स, एपीफाइट्स बताइए। वेलामेन कोशिकाएं कहाँ पाई जाती है? जीरोफाइट कहते हैं मरुस्थल में जो पाए जाते हैं, मरुद्भिद पौधे जो होते हैं ना ये, हाँ जो कटीले, जैसे नागफनी हो गया, बबूल हो गया, ये सब हो गए, ठीक है। हेलियोफाइट्स ये आप जानते हैं लवणीय मृदा में पाए जाते हैं। हेलोफाइट्स जो होते हैं लवणीय मृदा में पाए जाते हैं। इसमें क्या होगा, एक बार इसका जवाब दीजिएगा, इसमें किसको चुनेंगे हम? एक पौधा आपके सामने लेके आ रहा हूं, देखिएगा, ये इपीफाइट्स है। एक पौधा जब दूसरे पौधे के ऊपर होता है ना, उसी को हम इपीफाइट्स बोलते हैं। इपीफाइट्स जो होते हैं, एक पौधा जब दूसरे के ऊपर आश्रय प्रदान करता है, एक पौधा है और इसी के ऊपर कोई दूसरा पौधा जो है अगर अपना आश्रय बनाया हुआ है, तो इसी को हम इपीफाइट्स बोलेंगे। और इपीफाइट्स क्या करते हैं ना, ध्यान दीजिएगा, इनके कुछ जड़ होती हैं, ये वातावरण से आर्द्रता को ग्रहण करते हैं। तो पढ़ो ऐसे कि दिमाग में बैठ जाए। तो वेलामेन कोशिकाएं कहाँ पाई जाती हैं? उन पौधों में पाई जाती हैं जो वायुमंडल से आर्द्रता ग्रहण करते हैं। ये वायुमंडल से क्या करते हैं? आर्द्रता ग्रहण करते हैं। तो इनके पास हैंगिंग रूट पाई जाती है। इनके जड़ कैसे होते हैं? क्लाइंबिंग रूट, देखिए लटक रहे होते हैं। ये बाहर से क्या लेते हैं? और हाँ बिल्कुल, अच्छा साउंड अच्छा नहीं है, ओके चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, तब तक इस सवाल का जवाब दीजिएगा। हाँ, इस सवाल का जवाब दीजिएगा क्या है। चलिए एक बार देख के बताइए अब क्या आवाज सही आ गई, क्या होगा इसका सही जवाब। जब भी इस तरह का सवाल है ना, ये ओम के नियम का सवाल है, ओम्स लॉ। और ओम के नियम ने क्या बात बताई थी कि V बराबर I R। विभव क्या होता है तो धारा और प्रतिरोध का गुणनफल होता है। अभी भी अब कुछ आवाज सही हुई होगी। तो V बराबर I R, तो यहाँ पर V बराबर I का मान कितना है सौ और R का मान कितना है, सॉरी I का मान है टू पॉइंट टू और R का मान सौ, गुणा करोगे तो बात वही आएगा दो सौ बीस। ये आंसर जिन लोगों ने दिया होगा सही जवाब दिया है और सभी ने लगभग सही जवाब दिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। इसमें पूछा है कि अवतल लेंस के लिए वस्तु की दूरी का चिन्ह क्या होगा। The sign of the distance of the object for a concave lens. यहां से क्या करेंगे, ठीक है, यहां से क्या करेंगे एक बार ध्यान से देखिएगा। जब भी आपसे पूछता है उत्तल लेंस की बात पूछेगा और या अवतल लेंस की बात पूछेगा, तो कॉन्वेक्स लेंस पूछे तो ध्यान दीजिएगा इसकी फोकस दूरी हमेशा पॉजिटिव होती है। कॉन्वेक्स लेंस हो या मिरर हो और अवतल लेंस हो या मिरर हो, इसकी फोकस दूरी क्या होती है, ये भी लगभग हमेशा निगेटिव होती है। तो दोनों की फोकस दूरी एक की पॉजिटिव होगी और दूसरे की निगेटिव होगी। वस्तु की दूरी दोनों की ऋणात्मक होती है और अंतर अब क्या आ गया, केवल प्रतिबिंब का वो बदलता रहता है। तो अवतल लेंस के लिए वस्तु की दूरी हमेशा क्या होगी, निगेटिव साइन के साथ होगी, ठीक है, निगेटिव होगी। ओके, तो या, याद रखिएगा पॉजिटिव और निगेटिव, ठीक है, कभी धनात्मक होगी कभी ऋणात्मक। ओके ठीक है, एक मिनट रुक जाइए, क्लास में साउंड अगर दिक्कत है। चलिए देखिए आवाज आ रही है। चलिए, क्या अब आवाज सही दिखाई दे रही है आपको? अभी भी आवाज आ रही है? चलिए, तो अब लग रहा लगभग आवाज कवर हो गया। चलिए शुरू करें। पूछा, एक वस्तु किसी ऊंचाई एच से मुक्त रूप में गिर रही है, उसके लिए किस बिंदु पर गतिज ऊर्जा का मान न्यूनतम होगा? तो पूछ रहा है कि इसमें किस ऊंचाई से किसी वस्तु को गिराएं कि उसकी गतिज ऊर्जा का मान न्यूनतम होगा। तो बात यह है, हो गया क्या कवर? ठीक, चलिए आवाज बस एक मिनट में सही हो जाएगा, माइक चेंज कर देना। तो यहाँ पर क्या है कि जब भी हम किसी वस्तु को किसी ऊंचाई से गिराते हैं, सुनिएगा ध्यान से, जब भी किसी वस्तु को किसी ऊंचाई से हम नीचे गिराते हैं तो यहाँ पर उसका वेग जीरो होता है, बीच में उसका वेग थोड़ा ज्यादा होता है, सबसे नीचे उसका वेग जो होता है मैक्सिमम होता है। तो अगर हम ऊंचाई पर पूछें तो स्थितिज ऊर्जा का मान क्या होता है, मैक्सिमम होता है, और गतिज ऊर्जा यहाँ पर न्यूनतम होती है। तो गतिज ऊर्जा का मान यहाँ पर क्या होगा, मिनिमम। जैसे काइनेटिक एनर्जी पूछा जाए तो मैक्सिमम होगी और स्थितिज ऊर्जा पूछा जाए तो क्या होगा, मिनिमम होगा। तो उल्टा हो जाता है काइनेटिक एनर्जी। चलिए बस दो मिनट के लिए आप लोग जाइएगा, दो मिनट में हम तब तक माइक चेंज कर ले रहे हैं, तब तक आप इस सवाल का जवाब कमेंट करिए।
चलिए अब आपको आवाज प्रॉपर आ रही होगी। तो पूछा है कैपिटल जी का मान क्या होता है, तो आप जानते हैं ये सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक होता है। ये क्या होता है? सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक होता है, और इसका मान हमेशा हमेशा एक जैसा होता है। सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक, इसका मान हमेशा फिक्स होता है और इसकी यूनिट होती है newton metre square upon K G square. Clear? हाँ, क्या अब भी आवाज नहीं आ रही है क्या अभी भी? तो चलिए, क्या अभी भी आवाज आपको नहीं आ रही है? वॉइस अभी भी नहीं आ रही है? चलिए देख लेते हैं एक बार। अगर हम कैपिटल जी की बीमा निकालें तो कैपिटल जी की बीमा क्या होगी? F into B square upon M into M, यानी M L T minus two
और एल स्क्वायर और नीचे होगा के जी स्क्वायर। तो यहाँ पे आप के जी स्क्वायर का मतलब एम स्क्वायर होता है। अगर इसको अगर हम सेटल डाउन करें तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, हाँ अब ये पीपी की आवाज अब तो सही है, एक बार सभी लोग बोल दें फिर आगे लेकर चलें। क्लियर, आवाज सही हो गई? चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का, और भैया ज्ञानेंद्र जी आपको भी, ठीक ना, क्लास को सही किया आपने। एम माइनस वन, एल का क्यूब और टी माइनस टू। तो ये जो बीमा होती है मेरे भाई, ये बीमा है कैपिटल जी की। ओके, तो एक बार सभी लोग स्माइली कर दें, बहुत बढ़िया, ठीक है। <laughs> चलिए ठीक ठीक। तो यहाँ पूछा है कि रेखांकित वस्तु पर कितना परिणामी बल लग रहा है। मैं इधर साइड में हट जाता हूं, फिगर को देखिए, क्वेश्चन बताइए। एक वस्तु यहाँ पे रखा हुआ है और पूछ रहा है इस पर परिणामी बल किधर कितना लग रहा है। इधर लग रहा है दस न्यूटन और इधर के दिशा में लग रहा है दस न्यूटन, और कह रहा है कि बीस न्यूटन बल ऊपर लग रहा है। बीस न्यूटन बल किधर लग रहा है? ऊपर लग रहा है भैया। हाँ भैया बहुत बढ़िया लल्ला, अंकित यादव जी, चलिए बहुत जबरदस्त। आयुष राज बताइए, इस पर पूछ रहा है रेखांकित वस्तु पर कितना परिणामी बल, बल लग रहा है। तो जाहिर सी बात है यहाँ पर एफ नेट अगर एक्स डायरेक्शन में निकालें तो F one minus F two का मान जो होगा दस में से दस गया जीरो। अगर वस्तु पृष्ठ पर है इसका मतलब इस बल का कोई मतलब नहीं है। सही जवाब क्या होगा? जीरो।
ठीक ना, जीरो ही आएगा, क्योंकि अगर पूछा है कि रेखांकित वस्तु पर कितना परिणामी बल लग रहा है, परिणामी बल लगने का यह मतलब है अगर ये वस्तु हवा में उड़ रही होती या ऊपर के तरफ त्वरण कर रही होती तो जाहिर सी बात है इस बल का कुछ परिणाम इस पर होता, ठीक है। अदरवाइज इस पर इस बल का कोई परिणाम नहीं है, तो आप केवल क्षैतिज बल को ही सॉल्व करेंगे। हाँ चलिए अगला सवाल देखिएगा। एक व्यक्ति विभिन्न रंगों में अंतर नहीं कर पाता है, इस व्यक्ति में निम्नलिखित किस भाग की समस्या है? आपको यह सवाल पूछा गया है, यानी आप जान के आपको बताना है। आप जानते हैं आई में जो दृष्टि पटल होता है, जो रेटिना होती है ना, रेटिना यानी रेटिना की हिंदी होती है दृष्टि पटल, यही से सवाल पूछा है। तो दृष्टि पटल पर प्रतिबिंब कैसा बनता है? उल्टा बनता है, और कैसा बनता है? वास्तविक बनता है। तो उल्टा और वास्तविक प्रतिबिंब बनता है यहां पर रेटिना पर। कैसा बनता है? उल्टा बनता है और वास्तविक बनता है। अब आप ध्यान दीजिए, इसी रेटिना में मैंने आपसे कहा था दो तरह की सेल होती है। एक होती है कोन सेल जो कलर विजन के लिए, हाँ, जो कैसा विजन करती है? कलर विजन, तो रंगीन दृष्टि या दृष्टि के लिए होती है। तो इसका सही जवाब क्या होगा? कोन सेल, ये इसका सही जवाब होगा, ठीक ना, क्लियर है। सिलियरी मसल्स क्या करती है? ये फोकस दूरी को एडजस्ट करती है। फोकस दूरी क्या करेगी? एडजस्ट करेगी। और रॉड सेल जो होती है ब्लैक एंड व्हाइट विजन के लिए होती है। कार्निया जो होती है आंख में जो सफेद वाला भाग है वो कार्निया है, क्लियर। तो चलें आगे चलते हैं भाई। पूछा है, अच्छा ये तो जी एस का क्वेश्चन है यार, ये जी एस का क्वेश्चन है, आगे चलते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है। ये देख लो, इसका सही जवाब जो होगा यही होगा, ठीक ना। ये पूछा है the reason for the separation of cream from milk after हाँ चर्निंग। पूछा है मथने के पश्चात क्रीम को दूध से अलग हो जाने का कारण क्या है? ये जवाब आप दीजिएगा। आप जानते हैं जैसे अलग अलग सवाल आता है, जैसे एक सवाल आता है प्रभाजी आसवन से, तो आप कहते हैं कि प्रभाजी आसवन टेक्निक वहां लगाते हैं जहां बॉइलिंग पॉइंट में अंतर कम हो, जहां अंतर क्या हो कम। जैसे कच्चा तेल, कच्चे तेल से हम लोग क्या निकालते हैं भैया? अलग अलग तरह के डीजल पेट्रोल। ऐसे ही आप जानते हैं आसवन एक टेक्निक होती है जिसमें बॉइलिंग पॉइंट में अंतर क्या हो, जब बॉइलिंग पॉइंट में अंतर ज्यादा हो तो यहां पर भी हम करते हैं। मथने के पश्चात क्रीम का दूध से अलग हो जाने की जो क्रिया है का कारण क्या है? अपकेंद्रीय बल है। और इसी बल के कारण आप जानते हैं वॉशिंग मशीन से भी गंदगी को कपड़े से दूर करते हैं, ठीक ना, ओके। तो इसका सही जवाब यही है। सर आपकी वॉइस क्लियर नहीं आ रही है क्या? सभी लोग बताएं, क्लियर अभी भी नहीं आ रही है क्या?
चलिए एक सवाल ये पूछा हुआ, ये भी कांस्टेबल का सवाल पूछा हुआ है और ये सवाल बड़ी जबरदस्त सवाल है। इंग्लिश वाले देख लें, the ten centimetre convex lens and twenty centimetre दिया हुआ है, देखिएगा कॉनकेव लेंस। कह रहा है कि दस सेंटीमीटर फोकस दूरी है उत्तल लेंस की और बीस सेंटीमीटर दूरी है अवतल लेंस की, और पूछा है परिणामी फोकस दूरी क्या होगी, तो one upon F one plus one upon F two. तो ये एफ टू का मान जो है माइनस ट्वेंटी होता है और एफ वन का मान होता है प्लस टेन। अब इसको घर बैठ के आराम से सॉल्व करिएगा, तो वन अपान एफ बराबर one upon F one plus one upon F two. F one का मान जो है दस है और एफ टू का मान है माइनस बीस है। सॉल्व करेंगे एल सी एम आ जाएगा बीस, दस दूना बीस, दस एकम दस, एक बटा बीस सेंटीमीटर। क्लियर आया? एक मिनट, हम्म तो वन अपान एफ, तो ये उत्तल प्लस में आया है तो एफ बराबर ट्वेंटी सेंटीमीटर आ रहा है, तो ये प्लस में आ रहा है, उत्तल लेंस के तरह कार्य करेगा। अगर फोकस दूरी प्लस में आई है तो ये उत्तल लेंस के तरह कार्य करेगा। भैया चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आवाज अच्छी आ रही है, कुछ लोग लग रहा है पुराना अभी पीछे, अभी वो लोग वीडियो में पीछे हैं इसीलिए उनको वॉइस की दिक्कत दिख रही है। एक सवाल पूछा है, जब किसी वस्तु को ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर फेंकते हैं तो उच्चतम बिंदु पर वेग क्या होगा। अब इस वस्तु को ऊपर फेंक रहे हैं, प्रारंभिक वेग u है और यहां पर पूछा है, हाँ यहां पर v का मान क्या होगा। तो आप जानते हैं जब किसी वस्तु को ऊर्ध्वाधर ऊपर फेंका जाए तो उच्चतम बिंदु पर, आप जानते हैं गुरुत्वीय त्वरण नीचे की ओर लगता है, जो वेग को क्या करता जाएगा, वेग को कम करता जाएगा, और कम करते करते यहां पर वेग क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। सारे बच्चों ने सही जवाब दिया है, क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। अच्छा अगर ऊंचाई पूछा होता तो we square बराबर you square, आप जानते हैं यहां माइनस टू जी एच होता है, तो अगर ये जीरो हो जाता तो ऊंचाई कैसे निकालते, U square upon two G से निकालते। तो ऊंचाई पूछता तो ऐसे निकाल सकते थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में सर कल द, हाँ एक बजे क्लास जरूर लेंगे भाई, बिल्कुल लेंगे कल की क्लास। यहां पूछा है खाद्य पदार्थों के डिब्बे पे, ये बहुत महत्वपूर्ण सवाल है, देखिएगा। एक क्वेश्चन पूछा हुआ है कि खाद्य पदार्थों के डिब्बे पे जिंक की बजाय टीन का लेप किया जाता है। ध्यान दीजिएगा, पूछा है कि खाद्य पदार्थों के डिब्बे पे जिंक की बजाय टीन का लेप किया जाता है, क्यों? आपने पढ़ा है केदारनाथ का मंगल आलू जरा फीका पकाता है, पढ़ा है ना?
इसमें जिंक का आप जानते हैं, जिंक का जो होता है ना, टीन की अपेक्षा जिंक का क्रियाशीलता अधिक होती है। तो अगर जिंक का लेप करेंगे ना, जिंक का लेप करेंगे तो क्या होगा, जिंक का लेप करेंगे तो आपको क्या दिखाई देगा, आपको उसकी अभिक्रियाशीलता ज्यादा है तो उससे ज्यादा कोई क्रिया कर जाएगा। तो इसीलिए टीन ज्यादा सुरक्षित है, इसीलिए टीन की कोटिंग कर देते हैं, ठीक है। चलिए अब पूछा है, इसमें से एक सवाल पूछा है, निम्नलिखित में से किसमें कणों का आकार आरोही क्रम में है। अंग्रेजी में पढ़िएगा, अंग्रेजी में आपको लिखा है in which of the following the size of particles is in increasing order. Increasing order बढ़ते क्रम में है। तो आप बताएं सबसे छोटा आकार किसका होगा, ट्रू सॉल्यूशन, कोलॉइड सॉल्यूशन और सस्पेंशन। आप देखिए निलंबन का मतलब होता है, सस्पेंशन का आकार क्या होता है, सस्पेंशन मतलब होता है बेटा निलंबन। निलंबन मतलब जो मिट्टी उट्टी के कण होते हैं, तो आप जानते हैं उनका आकार होता है दस की घात माइनस नाइन मीटर से अधिक। अगर इससे अधिक हो तो वो निलंबन कहलाते हैं। दूसरा होता है कोलॉइडल सॉल्यूशन, क्या होता है, तो इसका आकार होता है टेन की पावर माइनस सिक्स मीटर से बीच में और टेन की पावर माइनस नाइन मीटर दोनों के बीच में होते हैं। और ट्रू सॉल्यूशन क्या होते हैं, तो ट्रू सॉल्यूशन जो होते हैं टेन की पावर माइनस सिक्स मीटर से छोटे होते हैं, से इनका आकार कम होता है। तो सबसे छोटा जो होता है वास्तविक विलयन, फिर कोलॉइड विलयन और फिर निलंबन। यहां देख लीजिए ट्रू सॉल्यूशन वन नैनोमीटर से छोटे होते हैं। अच्छा यहां पर गड़बड़ हुआ है, निलंबन वन माइक्रोमीटर से बड़े होते हैं, ठीक ना। और कोलॉइडल सॉल्यूशन जो होते हैं ये टेन, हाँ इसके बीच में होते हैं, और ट्रू सॉल्यूशन टेन की पावर माइनस नाइन मीटर से छोटे होते हैं, ठीक ना। उल्टा कर दिए थे हम, तो ये आप इसको लिख सकते हैं, इसको समझ सकते हैं, ठीक है। हाँ चलिए, पूछा है प्राकृतिक रबर किसका बहुलक है। ऐसा सवाल अगर आपसे बहुलक का पूछता है आप क्या बताएंगे। चलिए सर टाइम क्यों चेंज कर दिए भैया, संडे की टाइमिंग है, डेली आपकी जिस टाइम पे क्लास चलती थी उसी टाइम पे होगी। प्राकृतिक रबर जैसे पॉलीथीन पूछेगा तो पॉलीथीन किसका बहुलक है, तो एथीन का बहुलक है। किसका है, एथीन का है। पूछेगा पॉलीविनाइल क्लोराइड किसका है, तो पॉलीविनाइल क्लोराइड जो है विनाइल क्लोराइड का है, विनाइल क्लोराइड का है। ऐसे ही अगर आपसे पूछता है कि रबर किसका है, तो रबर आइसोप्रीन का है। और आपसे पूछता है नायलॉन सिक्स किसका है, तो नायलॉन सिक्स कैप्रोलैक्टम का है।
नायलॉन सिक्स किसका है? तो कैप्रोलैक्टम का है। अगर आपसे पूछता है नायलॉन सिक्स सिक्स किसका है, तो हेक्सामिथाइलिन डाइएमीन का है या एडिपिक एसिड का है। हेक्सामिथाइलिन डाइएमीन का है या एडिपिक एसिड का है, ये दोनों याद रखिएगा, काम आएगा। इसमें पूछा है इन दोनों के यौगिक बताइए। केमिस्ट्री की क्लास कब से शुरू हो रही है भैया? केमिस्ट्री पूरी साइंस की क्लास एक ही साथ होती है। वन पी एम जो है भाई, वन पी एम से हम बिल्कुल साइंस की क्लास डेली लेते हैं। यहां पे देखिए केमिस्ट्री का सवाल पूछा है, यौगिक पूछा है। पहले आप पॉजिटिव वाले को उठा लेते हो और बाद में आप निगेटिव वाले को। तो इसकी वैलेंसी थ्री होगी, इसकी टू होगी, क्रॉस गुणा कर दो तो सी आर में टू और सल्फेट में थ्री, ये बन गया। सी आर में टू और सल्फेट में थ्री। क्लियर हो गया? कोई डाउट तो नहीं है भैया? लल्ला मस्त मजा आ गया। ये तो आसान सवाल था, कर लिए। ऐसे ही जैसे मान लीजिए कैल्शियम का ऑक्सीजन के साथ देगा तो कैसे बनाओगे इसका दो इसका एक, लल्ला बताओ क्या होगा? सी ए ओ एच का होल ट्वाइस कर लोगे। एक और मैं दे देता हूं, ये करके दिखाओ भैया। एल्यूमिनियम है ये, आप देख पा रहे हैं, और ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन के ऊपर माइनस थ्री। चलिए यहां पे करके बताएं क्या होगा। सभी लोग करें भाई, श्रेया जल्दी से जवाब दीजिए क्या हो गया। हाँ कैसे करेंगे जल्दी से, गौरी श्रेया तिवारी जवाब दें, क्या बनेगा? A L two O three होगा बिल्कुल। तो भैया सारे हाथ खुल जाने चाहिए बिल्कुल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन के चलते हैं। इसमें पूछा है, आप जानते हैं, हाँ बिल्कुल, बी एस एफ को रनिंग, बहुत बढ़िया शांतनु, हम बिहार पुलिस कांस्टेबल पढ़ा रहे, तुम बी एस एफ बनबो का हो, पागले हो। आओ पहले ही पढ़ ला सवाल पूछ ले बा, नाभिकीय ऊर्जा गृहों में कौन सा ईंधन इस्तेमाल होता है? न्यूक्लियर रिएक्टर के जो पावर प्लांट होते हैं उसमें कौन सा ईंधन इस्तेमाल होता है? संवर्धित you, uranium दो सौ पैंतीस, यूरेनियम दो सौ अड़तीस, कौन सा यूज होता है आपको बताना है। हाँ कैसे करें, हम समझ रहे हैं, उसमें फार्मूला लिखने पर नहीं आता है, तो क्या करेंगे? डी, कुछ लोग डी जवाब दे रहे हैं। ये देखिए यूरेनियम दो सौ पैंतीस है और न्यूट्रॉन की बमबारी किए, तो न्यूट्रॉन की बमबारी किए तो यूरेनियम दो सौ पैंतीस जब ये इसके अंदर प्रवेश किया तो इसका क्या हुआ, साइज बड़ा हो गया। अब ये दो भागों में टूटा, बेरियम में टूटा और किस में टूटा, क्रिप्टॉन के आर में टूटा, और बीच में तीन न्यूट्रॉन मिले। ये तीन न्यूट्रॉन तीन और को तोड़ेंगे तो ये क्या है, विखंडन है, ये नाभिकीय विखंडन है, और ये क्या है, नाभिकीय संलयन है। छोटे छोटे नाभिक आपस में टूट के क्या बना दिए, देखिए हीलियम का नाभिक बना दिए। तो ये संलयन है और ये विखंडन है। तो यूरेनियम दो सौ पैंतीस संवर्धित जो है यही इसका सही जवाब है। लगभग सभी ने इसका सही जवाब दिया था। और ये सवाल एकदम ऐसे जवाब देंगे भैया, कैसे करेंगे, पूछा है क्रोम, हाँ कार्बन सिक्स कार्बन फोर्टीन में न्यूट्रॉन की संख्या कितनी है।
जवाब दीजिएगा। क्या पूछा है? सिक्स कार्बन फोर्टीन में न्यूट्रॉन की संख्या किससे है? साइंस से सर कुछ नहीं आता, राम जी कह रहे हैं। सर टेलीग्राम का लिंक ऊपर आप देखेंगे, ब्लू कलर की टिक मिली होगी, वहां से आप टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हैं। क्या होगा भाई? तो यहां देखिए सिक्स कार्बन फोर्टीन है, ऊपर वाला द्रव्यमान संख्या है, नीचे वाला परमाणु क्रमांक है। क्या है नीचे वाला? परमाणु क्रमांक। और आपको पता है परमाणु क्रमांक प्रोटॉन की संख्या और इलेक्ट्रॉन की संख्या के बराबर होता है। तो अगर परमाणु क्रमांक छह है तो प्रोटॉन भी छह और इलेक्ट्रॉन भी छह, और न्यूट्रॉन निकालेंगे तो ए में से जेड गया, ऊपर में से नीचे गया, चौदह में से छह गया, क्या होगा? आठ। तो न्यूट्रॉन की संख्या कितनी होती है? आठ होगी। क्लियर? सात कैसे होगी भैया आयुष? क्या होगी? आठ होगी, ऑप्शन नंबर सी। बहुत बढ़िया। चलिए पूछा है जब तनु एच सी एल को लौह चूर्ण में डाला जाता है तो कौन सी गैस निकलती है? अब ये अभिक्रिया देखिएगा, पूछा गया है अम्ल की अभिक्रिया पूछा गया है, किसके साथ? तो धातु के साथ। तो जब भी अम्ल की धातु के साथ अभिक्रिया होती है तो साल्ट का निर्माण होता है और हाइड्रोजन गैस रिलीज होता है। तो यहां पर देखिए एच सी एल की अभिक्रिया जब हम आयरन के साथ कराएंगे तो यहां पर क्या होगा, F E C L three आपको मिल जाएगा और साथ में हाइड्रोजन गैस रिलीज हो जाएगा। आप इसी को बैलेंस कर सकते हैं, बैलेंस हो जाएगा। तो कौन, हाँ देखिएगा, तो यहां पर पूछा है कौन सी गैस निकलती है, तो हाइड्रोजन गैस निकलती है, केवल हाइड्रोजन गैस निकलती है। ठीक है, चलिए आगे चलें। फिर पूछा है सूर्य में उपस्थित नाभिकीय ईंधन कौन सा है? सोलर सन की बात कर रहा है, और आप जानते हैं सूर्य में कौन सी अभिक्रिया होती है? नाभिकीय संलयन होती है। क्या होती है भैया? नाभिकीय संलयन की अभिक्रिया होती है। और इसमें आप जानते हैं, ये देखिए, ये जब अभिक्रिया होगी तो क्या मिलेगा, यहां पर हीलियम के नाभिक आपको मिल जाते हैं, कुछ हीलियम जैसा मिल जाता है। अभी कुछ देर पहले मैंने आपको कराया था, ड्यूटीरियम यानी वन एच टू ले लिया और वन एच थ्री ले लिया, एक न्यूट्रॉन मिल गया और हीलियम मिल गया, ये भी अभिक्रिया होगी। तो यहां पर ये भी कर सकते हैं, देखिए वन एच टू ले लो और यहां वन एच थ्री ले लो, तो यहाँ पे पूरा हीलियम बना सकते हो और एक न्यूट्रॉन बना सकते हो। तो यहां पर उपस्थित नाभिकीय ईंधन क्या है? हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन है, हीलियम नहीं है। हीलियम कैसे होगा पागल? हीलियम कह के सब लोग निकल जाओगे यहां से, ऑप्शन ऑप्शन ही गलत कर लोगे। हाइड्रोजन होगा ना नाभिकीय ईंधन, कि हीलियम होगा? हीलियम स्थायी है पागल, हीलियम सबसे स्थायी तत्व है, कैसे अभिक्रिया कर जाएगा? हाँ गजब हाल है।
अच्छा ये बताओ, ये तो गलत नहीं होना चाहिए ना सभी को। हाइड्रोजन हाँ इकहत्तर परसेंट है। चलो ये बताइए क्या होगा, मैं तो बोल ही रहा था सिर्फ मेरा ही सही है। अच्छा लल्ला कुटाओगे तुम, क्या होगा भाई इसका? नेहा जवाब दे। निम्नलिखित में से कौन जैव मात्रा ऊर्जा का स्रोत नहीं है? Which is not a source of biomass energy. लकड़ी बायोमास का सोर्स है, गोबर सोर्स है, कोयला सोर्स है। क्या सोर्स नहीं है? तो मृदा सोर्स नहीं है, option number C. Next question चलते हैं। पूछा है पदार्थ का सबसे छोटा कण जो पदार्थ की सब विशेषता बताता है, बताइए पदार्थ का सबसे छोटा कण क्या होगा? तो पदार्थ का जो सबसे छोटा कण है वो क्या होगा? अणु, ए, परमाणु। परमाणु से बड़ा क्या होता है बेटा? परमाणु से बड़ा होता है अणु, और अणु से बड़ा होता है पदार्थ, और पदार्थ से बड़ा होता है ब्रह्मांड। तो अगर आपसे कोई पूछे कि सबसे छोटा क्या होगा पद, हाँ, तो यहां पर परमाणु, और यही परमाणु तत्व है, ठीक ना। तो इसका सही जवाब आप क्या लगाएंगे एक बार देख के बताइए। अणु होगा। देखिए यहां पर थोड़ा मामला फंस गया है, यहाँ पे परमाणु ऑप्शन में ना देखे, देखिए यौगिक तो होगा नहीं, मिश्रण तो होगा नहीं, अब यहां दो बातें बची, तो तत्व भी अणु से, यहाँ पे अणु को ही जवाब देना पड़ेगा क्योंकि परमाणु लिखा नहीं है, तो यहाँ पे तत्व हटा ही दीजिए, यहाँ पे आप अणु को ही जवाब देंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा। किसी आवृत्ति बारह, अच्छा ये मैथ का क्वेश्चन है, मैथ का है, ठीक है। तरंगे जो कि धातु में संचरित होती है कौन सी है? कौन सी तरंगे धातु में संचरित होती है, एक बार जवाब दीजिएगा, बताइए क्या होगा। हम्म बिल्कुल बिल्कुल अणु परमाणु होता है, लेकिन परमाणु नहीं है तो अणु लगाना पड़ा। यहां पे क्या जवाब दे रहे हैं? तरंगे जो धातु में संचरित होती है। आप जानती है ध्वनि की जो तरंग होती है वो सॉलिड में सबसे तेज चलती है, फिर लिक्विड में चलती है और फिर गैस में चलती है। क्लियर है? क्लियर है ना? ये ध्वनि तरंग की बात कर रहे हैं, लेकिन पूछा है धातुओं में संचरित होती है, तो धातुओं के पृष्ठ पर अनु, हाँ यहां पर दोनों होगा, ठीक है, दोनों संचरित होगी। ये तो ध्वनि तरंग तो संचरित होगी ही, तो ध्वनि कौन सी तरंग होती है? अनुदैर्ध्य होती है, अनुदैर्ध्य। और इसके धातु के पृष्ठ पर कौन सी संचरित होती है? तो उसको अनुप्रस्थ बोलते हैं। क्या बोलते हैं? अनुप्रस्थ।
पूछा है चाबी भरी, देखिए ये बिहार पुलिस कांस्टेबल का सवाल पूछा था। चाबी भर, पहले घड़ी आती थी जिसमें चाबी भरा जाता था, खूब चाबी भर देते थे, गाड़ी घड़ी चले, बैटरी वैटरी नहीं लगाते, पुराना जमाना था, आप लोग नहीं देखे होंगे ऐसी घड़ी। तो ऐसी घड़ी में पूछ रहा है कौन सी ऊर्जा होगी, यांत्रिक ऊर्जा में गतिज, स्थितिज या दोनों होगी। हाँ, कौन सी ऊर्जा होगी, बोथ होगी या एक होगी? स्थितिज ऊर्जा होगी। चाब कमानी में, घड़ी की कमानी में कौन सी ऊर्जा है, तो स्थितिज ऊर्जा है। ड्यूरिंग मोशन गतिज होगी, आफ्टर the motion क्या होगा, पोटेंशियल होगा। चलिए एक सवाल और आपसे पूछा हुआ है और ये कह रहा है पचास न्यूटन के एक बल का एक्स अक्ष घटक, देखिएगा एक पचास न्यूटन का बल है और कह रहा है अक्ष, हाँ एक्स घटक जो है तीस न्यूटन है, वाई घटक आपसे पूछ रहा है कि वाई घटक क्या होगा, तो यही वाई घटक है, तो वाई बराबर क्या होगा, पचास का स्क्वायर माइनस तीस का स्क्वायर, यानी आ जाएगा कितना, चालीस न्यूटन। पचास, ये तीन चार पांच का ट्रायंगल है, बिल्कुल थ्री फोर फाइव का ट्रायंगल है भाई, क्लियर है सभी को, क्लियर है, याद रखिएगा तो ये थ्री फोर फाइव वाला ट्रायंगल है। ये सवाल थोड़ा सा कठिन सवाल बिहार पुलिस कांस्टेबल में हीट टॉपिक से पूछा हुआ है और ये हीट टॉपिक का क्वेश्चन है, थोड़ा देखिएगा। जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर पांच ग्राम बर्फ, जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर क्या है, पांच ग्राम बर्फ है, आइस है, और पैंतालीस डिग्री सेंटीग्रेड पर बीस ग्राम जल है, पैंतालीस डिग्री सेंटीग्रेड पर। अब आप बताइए कौन हीट देगा और कौन हीट लेगा, तो जो ज्यादा, हाँ ये हीट देगा, ये हीट देगा और ये हीट लेगा, तो यहां पर होता है दी गई उष्मा बराबर ली गई उष्मा, इसी को अंग्रेजी में कहते हैं। तो दी गई उष्मा इसका है और ली गई उष्मा इसका है, इसी को कहते हैं हीट गिवन बराबर हीट टेकन, पढ़ा होगा आपने, कैलोरीमिति का सिद्धांत है। बिल्कुल, कुछ देर में कमेंट नहीं कर पाएंगे कुछ लोग का काम आ गया, बिल्कुल सही बात है। यहां पे फिर से देखिएगा, हीट, अगर ये हीट देगा तो कितना देगा, Q बराबर M S delta T, M S delta T, और ये कितना लेगा तो ये भी M S delta T ही। अब यहां पे एम एस डेल्टा में एम वन एस वन, यहां पर आप देखते चलिए। अब इस हिसाब से आप इसको कैलकुलेट करके आप निकाल सकते हैं कितना तापमान देगा कितना तापमान लेगा। तो आइस वाले में दो तापमान आएंगे, M L plus M S delta T आएगा। सुनिएगा, मैं आपसे कह रहा हूं कि आइस पहले किस में कन्वर्ट होगा, वाटर में। जीरो डिग्री सेंटीग्रेड का आइस जीरो डिग्री सेंटीग्रेड के वाटर में कन्वर्ट होगा। भैया सीरियस हो जाना, जिन लोगों को बिहार पुलिस कांस्टेबल में देखना है ये क्वेश्चन देख लो, दो हज़ार दस के लेवल में इतना कठिन सवाल दिया था। और फिर यहां से पैंतालीस डिग्री सेंटीग्रेड जा रहा है, माने बीच में कहीं जा रहा है, बीच में कहीं जा रहा है। तो ये क्वेश्चन आपको खुद से समझना पड़ेगा। M one S one, M one कितना दिया है, बीस ग्राम, जल की गुप्त उष्मा होती है वन, तो बीस गुणे वन, और उष्मा देखिएगा पैंतालीस डिग्री सेंटीग्रेड से इसका तापमान कम होके हो गया टी। ये देखिएगा लिया है कि भैया ये क्या है, ली गई उष्मा, किसके द्वारा ली गई उष्मा, पांच ग्राम आइस के द्वारा, तो पांच ग्राम गुणे अस्सी, ये गलन की गुप्त उष्मा होती है, गलन की गुप्त उष्मा, और पांच ग्राम गुणे आपसे कह रहा है एम एस डेल्टा टी, यहां पे फिर आइस बन गया और डेल्टा टी यानी टी माइनस कितना आप कर देंगे पांच degree centigrade, zero degree centigrade. अब इस सवाल को सॉल्व करिएगा आसान तरीके से, अगर हो जाता है तो बढ़िया है। बीस गुणे आप यहां पे कर सकते हैं पैंतालीस माइनस टी, और यहां पे आठ पच्चीस चालीस चार सौ, और यहां पे आ जाएगा प्लस फाइव टी। इस सवाल को सॉल्व कर लीजिएगा, पैंतालीस दूना नब्बे, नौ सौ माइनस ट्वेंटी टी और बराबर चार सौ प्लस फाइव टी। क्या आंसर आएगा, ट्वेंटी फाइव टी बराबर नौ सौ में से गया पांच सौ आएगा, पच्चीस से काट दीजिए, पच्चीस दूना पचास, बीस डिग्री सेंटीग्रेड ऑप्शन आएगा। आधे लोग इस सवाल को नहीं कर पाएंगे, क्लियर बात है। जितने लोग देख रहे हैं ऊपर से नीचे तक मैसेज मैसेज छाप रहे हैं, छापे, कोई दिक्कत नहीं है। कैलोरी मिति का सिद्धांत इतना आसान नहीं है। चलिए ये क्वेश्चन तो कर सकते हैं। राकेट जिस सिद्धांत पर कार्य करता है वो कौन सा सिद्धांत है? राकेट एक तो कहते हैं संवेग। एक क्वेश्चन आता है भैया सर बारिश हो रहा है, बहुत बढ़िया, नेट खराब चल रहा है, मैसेज लिखने के लिए बढ़िया है और जवाब देने के लिए खराब चल रहा है। कब तक बहाने बनाओगे, एक दिन तो आएगा पेपर, एक दिन तो बिहार पुलिस कांस्टेबल का पेपर होगा और उस दिन बहाने नहीं बना पाओगे। इक्कीस हजार तीन सौ इक्यानवे सीट में से जिस बच्चे के आंखों में एक सीट का सपना कूद रहा होगा ना, एक सीट जो जिनको छीनना होगा ना, वो लगे होंगे, उनको ना दिन दिख रहा होगा ना रात दिख रहा होगा, जैसे तैसे वो मेहनत कर रहे होंगे, क्लास को बार बार देख के एक एक क्वेश्चन इकट्ठा कर रहे होंगे। लेकिन जो लोग टाइम पास कर रहे हैं, वक्त गुजार रहे हैं, वक्त है भाई गुजर जाएगा, अच्छा हो या बुरा हो कट जाएगा। आज कहते हैं ना कि मजे से मत जियो, मजा ही सजा है, अब मजा छोड़ दोगे मजा ही मजा है। आज जीवन का मजा ले लो, कल आएगा वक्त, वक्त आपका मजा लेगा। पूछा है एक रॉकेट जिस सिद्धांत पर कार्य करता है वो गति का तृतीय नियम है, या आप कह सकते हैं संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है। किस पर कार्य करता है? संवेग संरक्षण के सिद्धांत पे। बोलिए क्लियर है ना? चलिए एक सवाल और पूछा है कि एक पत्थर भवन की छत से छोड़ने पर चार सेकंड में भवन की ऊंचाई कितनी होगी? जमीन पर गिरता है चार सेकंड में। अब इस सवाल का जवाब देख लेते हैं भैया, एक बार सेशन को लाइक करिएगा। चार सेकंड में गिरा है, क्या होगा इसका सही जवाब? यहां से आप जानते हैं एक वस्तु को ऊपर से गिराए हैं, चार सेकंड में नीचे गिरा है, हाइट पूछा है और एकदम आसान तरीके से सबसे जल्दी जवाब देना है। क्या होगा? नाइन पॉइंट एट कुछ लोग जवाब दे रहे हैं, अगर गलत हुआ तो फिर छोड़ेंगे नहीं हम। सीधी सी बात है, हाइट कितना होगा? सारे लोगों के जवाब अभी नाइन पॉइंट एट आए हैं। यूटी प्रारंभिक वेग जीरो, हाफ जी का मान नाइन पॉइंट एट, टी का मान चार चौको सोलह, तो सोलह से काट दोगे आठ आ जाएगा। और आप एक बार गुणा कर दो, हाँ आठ अठाई चौसठ का चार हासिल आया छह, और आठ नौ बहत्तर छह अठहत्तर, अठहत्तर दशमलव चार मीटर। जो लोग नाइन पॉइंट एट मीटर बता रहे थे भैया, तुक्का से काम नहीं चलने वाला है। ये बिहार पुलिस कांस्टेबल है, औकात बता देगा कि क्या है औकात। बिल्कुल ध्यान दीजिएगा, मैं फिर से कह रहा हूं, तीन मोशन के इक्वेशन हैं, v बराबर u plus A T, दूसरा है s बराबर ut plus half A T square, तीसरा है v square बराबर u square plus two A S. अगर ये तीन फॉर्मूले नहीं मालूम हैं तो आज रट लीजिएगा, मोशन का एक भी क्वेश्चन इसके अलावा नहीं होने वाला है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन चलाते हैं। ये एक और सवाल दिया है और इसके क्वेश्चन मैंने कराए हैं एक बजे वाली क्लास में। क्या होगा पूछा, एक घर में साठ वाट के पांच लैंप, पचहत्तर वाट के चार पंखे प्रतिदिन छह घंटे उपयोग में लाए जाते हैं, तीस दिन के एक महीने में उपयोग की गई कुल ऊर्जा कितनी होगी? बिहार पुलिस कांस्टेबल का ये सवाल है, क्या होगा? पहले आपको लैंप के लिए निकालना पड़ेगा, फिर आपको पंखे के लिए निकालना पड़ेगा, दोनों को जोड़ना पड़ेगा। ज्यादा होशियारी मत कीजिएगा कि दोनों को एक ही साथ निकाल दीजिएगा। निकालने का फार्मूला ये है, कितना है और साथ में पावर को टाइम से गुणा करके दिन से गुणा करते हैं और हजार से भाग देते हैं। फार्मूला इसलिए लिख रहा हूं कि आपको याद नहीं होगा तो याद कर लीजिएगा, अदरवाइज डायरेक्ट कहते कि पांच लैंप थे साठ वाट के, कितने घंटे डेली, छह घंटे डेली, एक महीने में हजार से सीधा मामला आता, जीरो से जीरो, जीरो से जीरो, पांच छह के तीस, जीरो काट दो, तीन छह के अट्ठारह, तिया चौवन। पहले वाले में चौवन यूनिट आ जाता ई वन का मान। ई टू का मान निकालेंगे, दूसरे वाले में फार्मूला लिखना नहीं है। पचहत्तर वाट के चार पंखे पचहत्तर वाट के हैं, कितने घंटे, ये भी छह घंटे डेली, तीस दिन में इसका भी निकालना है, एक हजार से इसका भी डिवाइड कर दिए, जीरो से जीरो कट गया, पच्चीस तिया पचहत्तर, पच्चीस चौको सौ, चार से चार कट गया, छह त्रिया अठारह तिया चौवन, चौवन ये भी आ गया। ई नेट कितना आया, तो दोनों को जोड़ दीजिए, एक सौ वाट आ गया आंसर। ऑप्शन नंबर एक किसी ने किया है, आर्यन का गड़बड़ है, नौ सौ होगा। देख लीजिए, ये सबके जवाब है। ये वो क्वेश्चन है जो बिहार पुलिस कांस्टेबल, आज मैंने केवल उन क्वेश्चन को उठा के लाया है जो क्वेश्चन बिहार पुलिस कांस्टेबल में बार बार आए हैं।
और आज की क्लास अगर आपने नहीं देखी तो बिहार पुलिस कांस्टेबल में साइंस का लेवल क्या है आप नहीं देखेंगे। तो एक बार देख लीजिए कैसे सभी ने गलतियां की हैं, यहां पे जाके एक बार इस क्लास को जरूर देखिएगा। पूछा है इसमें कि एक तरंग जीरो दशमलव आठ सेकंड में चौबीस चक्र पूरा करता है, तरंग की आवृत्ति क्या होगी, कैसे कैलकुलेशन करेंगे। इस सवाल का जवाब निकालिएगा कि जीरो दशमलव आठ सेकंड में चौबीस चक्र पूरा हुआ है, तरंग की आवृत्ति क्या होगी। यानी अगर हम कहें तो टाइम कितना है जीरो दशमलव आठ सेकंड और चक्र कितना है चौबीस, तो एक सेकंड में कितना वही आवृत्ति होती है चौबीस बटा जीरो दशमलव आठ। तो चौबीस बटा आठ करिए, एक जीरो बढ़ाइए, आठ तरीका चौबीस, तीस। सही क्या होगा? ऑप्शन सही क्या होगा? ए। बोलिए क्लियर है? बी वाले, सी वाले, डी वाले थोड़े से जग जाएं, चौबीस का गुणा कर लीजिए, आ जाएगा सही जवाब। ठीक है, चले आगे, हो जाएगा, हो तो बहुत कुछ जाएगा स्वाति। देखिए पूछा है एक अस्थायी चुंबक किसी निश्चित बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र बी उत्पन्न करता है। ये नॉर्थ है, ये साउथ है, नॉर्थ से चुंबकीय बल रेखाएं निकलती हैं, साउथ में प्रवेश करती हैं। पूछा हुआ है यदि इसे दो बराबर भागों में काट दिया जाए तो उस बिंदु पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र क्या होगा। अगर चुंबक को काट दे तो चुंबकीय क्षेत्र क्या होगा भाई? चलिए बताइए क्या होगा। कुछ लोगों का दिल टूटा हुआ है, भैया जोड़ लो तुम, फिर बिहार पुलिस कांस्टेबल का वैकेंसी आएगी, दे लेना, अभी जाओ आराम कर लो। ठीक है, क्या करेंगे इसका जवाब? इसका सही जवाब देखिएगा, चुंबकीय क्षेत्र को बी से दर्शाते हैं और इसका मात्रक होता है टेस्ला, दूसरा मात्रक होता है न्यूटन प्रति एम्पियर प्रति मीटर, तीसरा मात्रक होता है वेबर पर मीटर स्क्वायर। ये बी क्या है? मैग्नेटिक फील्ड है, ध्यान दीजिएगा, मैग्नेटिक फील्ड है। हिंदी में कहते हैं चुंबकीय क्षेत्र, चुंबकीय क्षेत्र। ये नॉर्थ से निकलता है, साउथ में प्रवेश करता है। सी जी एस मात्रक इसका गास होता है। तो भैया इसको सॉल्व करिएगा, इसका सही आंसर क्या है? बी है। चलिए सी वाले काट लीजिए, चुंबकीय क्षेत्र को काट के आधा कर दीजिए, चुंबक को काटने से चुंबकीय क्षेत्र का मान कम नहीं होता है। चलिए अगला सवाल पूछा है कि सूचीबद्ध फोकस दूरी वाले चार लेंसों का प्रयोग एक सूक्ष्मदर्शी अभिदृश्यक रूप में करने पर विचार किया जा रहा है, उसे किसी निश्चित नेत्रिका के साथ सर्वाधिक आवर्धन पैदा करना होगा, उसकी फोकस दूरी क्या होगी। देखिएगा इस क्वेश्चन में टाइम लगेगा, मैं आपको डायरेक्ट फार्मूला बता रहा हूं, आप इसको सॉल्व कर लीजिएगा।
ठीक ना। यही फार्मूला आप लगाइएगा और यहां से आपके सवाल का सही जवाब आ जाएगा। ये आई लेंस है, ये आई लेंस है, ये ऑब्जेक्टिव लेंस है, ये भी आई लेंस है और ये पच्चीस सेंटीमीटर की दूरी है। ध्यान से करिएगा क्वेश्चन को, अगर जवाब आ जाए तो लगाइएगा। हाँ, इंग्लिश लैंग्वेज में इस सवाल को देखिए, पूछा है considering the use of four lenses with the listed focal length as a microscope objective the lens that will produce the greatest magnification with the given eyepiece as a focal length. आप यहाँ पे सॉल्व करिएगा, फाइव मिलीमीटर आपका आंसर यहाँ पर बनेगा, ठीक है। फार्मूला यही लगाइएगा। एक सवाल और है, घरेलू खाना पकाने की जो मशीन है, जो, जो ईंधन है, एल पी जी बोलते हैं, आप जानते हैं लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, इसमें कौन सी गैस होती है? आप तो जानते हैं दुर्गंधहीन होती है, दुर्गंधहीन होती है। तो जब दुर्गंध को पता करना होता है तो हम इथाइल मरकेप्टेन, इथाइल मरकेप्टेन आप जानते होंगे, इथाइल मरकेप्टेन का इस्तेमाल करते हैं। ये दुर्गंध यानी ये खुशबू को पहचानती है, तो इस किससे पहचानती है भैया? Hydrogen acetylene, methane ethane, butane isobutane, क्या होगा? ब्यूटेन। देख कार्बन मोनोऑक्साइड तो नहीं होगा पगले, एथेन तो होगा नहीं, हाइड्रोजन होगा नहीं, तो एक ही ऑप्शन बचा ना, डी ऑप्शन बचा, कोई और बचा नहीं। सवाल यह भी है कि रदरफोर्ड के अल्फा कण प्रकीर्णन के प्रयोग द्वारा किसकी खोज हुई थी? अब ये जवाब देखते हैं, बहुत बेसिक सा जवाब है। अल्फा कण का मतलब सभी को पता है क्या? अल्फा कण का मतलब हीलियम का नाभिक है। अल्फा कण का मतलब क्या है मेरे भाई? हीलियम का नाभिक, यानी न्यूक्लियस ऑफ हीलियम है अल्फा कण बराबर, यानी टू एच ई फोर। कभी कभी पूछता है मास कितना होगा तो प्रोटॉन के मास का चार गुना, और आवेश कितना होगा तो इलेक्ट्रॉन के आवेश का दो गुना। तो आवेश होगा इलेक्ट्रॉन के आवेश का दो गुना और मास होगा प्रोटॉन के मास का चार गुना। तो पूछा है किसकी खोज हुई थी, तो नाभिक की खोज हुई थी। रदरफोर्ड के एटॉमिक मॉडल से सवाल आया है, यानी यहां से एक टॉपिक आप एटॉमिक मॉडल भी तैयार कर सकते हैं। वह सेल जिसमें विद्युत धारा का उत्पादन रासायनिक अभिक्रिया के फलस्वरूप होता है क्या कहलाता है? ये जवाब और आया है, बढ़िया सवाल है ये भी। आप जानते हैं विद्युत धारा का उत्पादन, रासायनिक अभिक्रिया जो होती है ना वो विद्युत धारा का उत्पादन कर रही है, यानी रासायनिक अभिक्रिया द्वारा विद्युत धारा का उत्पादन विद्युत रासायनिक सेल के द्वारा होगा। और वैद्युत अपघटन में क्या होता है? इसमें होता है विद्युत से रासायनिक ऊर्जा निकलती है, इस वाले में विद्युत से रासायनिक ऊर्जा निकलती है। प्रकाश रासायनिक सेल में क्या होता है? प्रकाश ऊर्जा से रासायनिक ऊर्जा मिलती है, ठीक है। तो हाँ, सेल लगे होते हैं, सोलर सेल लगे होते हैं, बहुत बढ़िया। इसका सही जवाब ए है।
एक जवाब और पूछा है कि समांगी मिश्रण का उदाहरण है कौन, इसमें ऐसा है जो समांगी मिश्रण का उदाहरण है, होमोजीनस मिक्सचर का उदाहरण है। क्लोरोफॉर्म और जल, ये ध्रुवीय है और ये अध्रुवीय है, मिलेगा ही नहीं, ये नहीं हो सकता। तीन ऑप्शन बचा। पेट्रोल में जल मिलाएंगे दोनों अलग अलग हो जाएगा, नहीं मिलेगा। गन पाउडर आप कहते हैं कि गुरुजी कॉपर, जिंक और टीन तीनों होता है, तीनों का मिश्रण है, ये समांगी मिश्रण है। गन पाउडर है, गन पाउडर है, पीतल भी है, पीतल ब्रास भी है, कॉपर और जिंक का, दोनों ऑप्शन, इसमें दो आंसर सही है, ठीक है, ए और बी दोनों सही है, जिन्होंने लगाया होगा ए और बी दिख बिल्कुल क्लियर। एक और सवाल के तरफ ले चलते हैं। यहां पर पूछा है कि कौन ऐसा है जो क्रिस्टल का रूप धारण करता है। क्रिस्टल का रूप कौन धारण करता है, तो सिलिका ऑक्साइड। सिलिका ऑक्साइड हो गया, जिसको क्वार्ट्ज आपने सुना होगा, क्वार्ट्ज सुना होगा, क्वार्ट्ज, सिलिका ऑक्साइड जो है क्वार्ट्ज का रूप है। तो हाँ सर, आज पेड बैच लाइव चल रहा है क्या? नहीं नहीं, लक्ष्य बैच जो है वो आपका सुबह जिस टाइम पे चलता है साढ़े आठ बजे से, बिल्कुल वही टाइम रहेगी साइंस की क्लास की। हाँ, सुबह जो लोग लक्ष्य बैच में जुड़े हैं सुबह आठ बजे याद रखिएगा, सेम टाइम पे आइएगा। कल एक और शानदार सा टॉपिक आपका होने वाला है। इसमें पूछा है कि जब मैग्नीशियम और क्लोरीन के बीच अभिक्रिया होती है तो क्या होता है। मैग्नीशियम धातु है और क्लोरीन, देखिए मैग्नीशियम के पास दो इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा है, क्लोरीन के पास सात इलेक्ट्रॉन है। तो कैसे अष्टक पूरा किया जाए, बड़ी समस्या। ये इलेक्ट्रॉन त्यागेगा, ये इलेक्ट्रॉन त्यागेगा, इस पर दो प्लस, इस पर दो माइनस। Mg और सी एल टू के बीच में ऐसे बॉन्ड बन जाएंगे। बोलिए क्लियर है? प्रत्येक मैग्नीशियम दो इलेक्ट्रॉन ग्रहण, धातु इलेक्ट्रॉन ग्रहण नहीं करता। क्लोरीन परमाणु एक इलेक्ट्रॉन त्यागता है, क्लोरीन अधातु है, इलेक्ट्रॉन नहीं त्यागेगा, अधातु इलेक्ट्रॉन ग्रहण करता है, सहसंयोजक नहीं बनाते। क्या आंसर होगा? डी। धातु हमेशा इलेक्ट्रॉन को क्या करता है? त्यागता है। धातु हमेशा इलेक्ट्रॉन को क्या करता है? त्यागता है। चलिए इसका सही जवाब डी है। और ऑप्शन नेक्स्ट देखिएगा, पूछा है कि वह कौन सा ऐसा लिक्विड है जो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के तरह भी कार्य कर रहा है और रिड्यूसिंग एजेंट के तरह भी। इस तरह के सवाल बहुत पूछे गए हैं और जब भी पूछे जाएं तो आपको ध्यान देना है। अगर ऑक्सीकारक पदार्थ पूछता है तो आपको बताना है K two C R two O seven, K M N O four, ये दोनों के नाम जरूर याद रखिएगा। ये दूसरे का ऑक्सीकरण कराते हैं, दूसरे का क्या कराते हैं? ऑक्सीकरण।
और अपचायक अगर पूछता है अपचायक, तो इसका याद रखिएगा कौन कौन से होते हैं अपचायक में, निकिल, प्लेटिनम, पैलेडियम। दूसरा याद रखिएगा, हाँ, और कौन सा होता है भाई, इसके अलावा होता है सी आर ओ थ्री होता है, बहुत सारे हैं छोटे मोटे, हाँ, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड है, एक यहां पर है हाइड्रोजन परऑक्साइड, ये यहां पर याद रखिएगा, सही जवाब यहां पर ये देगा। पूछा है किसमें दो बंध पाए जाते हैं, चार ऑप्शन है, डबल बॉन्ड किसमें पाया जाता है, क्या होगा पूछा है, which of the following molecules has a double bond. अगर ट्रिपल बॉन्ड पूछता तो आपको बताना होता नाइट्रोजन, क्या बताना होता, नाइट्रोजन। एक नाइट्रोजन दूसरे नाइट्रोजन के साथ ट्रिपल बॉन्ड बनाता है, ध्यान दीजिएगा, एक नाइट्रोजन दूसरे नाइट्रोजन के साथ, सभी लोग सेशन को शेयर कीजिएगा, क्या बनाता है, ट्रिपल बॉन्ड। लेकिन जब डबल बॉन्ड बनाने की आवश्यकता हो ना, तो ऑक्सीजन जो है क्या बनाएगा, दूसरे ऑक्सीजन के साथ डबल बॉन्ड। और ध्यान दीजिएगा हमेशा कि धातु यानी मेटल, धातु जब भी अधातु के साथ रिएक्शन करेगा, नॉन मेटल के साथ, तो आयनिक बॉन्ड बनाएगा। कैसा बॉन्ड बनाएगा, आयनिक बॉन्ड। और जब अधातु अधातु के साथ रिएक्शन करेगा तो सहसंयोजक बॉन्ड बनाएगा, कोवैलेंट बॉन्ड बनाएगा। कैसा बॉन्ड बनाएगा, कोवैलेंट बॉन्ड। तो इसका सही जवाब, इसमें कौन सी बॉन्ड होते हैं, तो सहसंयोजक होते हैं, सहसंयोजक। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। पूछा है दहन की क्रिया के लिए निम्नलिखित में से कौन सा शर्त आवश्यक है कंबशन के लिए। इंग्लिश वाले मेरे भाई, which of the following condition is necessary for the process of combustion. आपको एक जवाब देना है। मुकेश यादव पूछ रहे टाइम वाइम नहीं है बदलल भाई, टाइम एक ही बजे का है, संडे स्पेशल क्लास आज शाम की लगी हुई है। पूछा है दहन की क्रिया के लिए निम्नलिखित में से कौन सी शर्त आवश्यक है। दहन के लिए बताइए, ऑक्सीजन की अनुपस्थिति, ये गलत है। पदार्थ के ज्वलन ताप की प्राप्ति, ये तो सही है। सही ऑप्शन क्या होगा, सी होगा। डी कहां से हुई प्रिया? अनुपस्थिति पूछ रहा है, ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में कहां से दहन होगा? ऑक्सीजन अगर अनुपस्थित हो जाए तो दहन होगा नहीं होगा, क्लियर सी बात है। कहां से कर रहे हैं आप लोग दहन? चलिए यहां पर पूछ रहा है कि यह किसके उदाहरण हैं, दोनों को देख के बताइए। परमाणु क्रमांक समान है या द्रव्यमान संख्या समान है? ऊपर वाले द्रव्यमान संख्या होता है, अगर द्रव्यमान संख्या समान तो समभारी कहलाते हैं, आइसोबार कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? आइसोबार। सब तुक्का वाले हैं यहाँ। अच्छा नहीं, बहुत सारे ऐसे भी हैं जो लगातार सही जवाब दे रहे हैं, हम देखे जा रहे हैं। हाँ गुड़िया, उनचास का बी होगा, क्लियर। चलिए अगले क्वेश्चन के तरफ चलते हैं। पूछा है प्रकाश संश्लेषण की दर अधिकतम होती है। ठीक है भैया, जिसके दिमाग में नहीं जा रहा है वो जो दिमाग में जा रहा हो, बढ़िया गाना लगा लो भैया, पवन सिंह का, खेसारी लाल यादव का, भोजपुरी में तो बहुत सारे गाने हैं, सुनो आराम से, वो अच्छे से दिमाग में जाएगा। ये साइंस कहाँ दिमाग में जाएगा। चलिए, जगह होना चाहिए ना दिमाग में जाने के लिए। प्रकाश संश्लेषण क्या करता है? सौर ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। दूसरी बात यहां पर रासायनिक ऊर्जा में, और आपको एक और बात कही जा रही है कि भैया यहां पे क्लोरोफिल की उपस्थिति होती है, और क्लोरोफिल की बात करें तो इसमें एक धातु पाया जाता है मैग्नीशियम। दूसरी बात अगर हम पूछें तो लाल रंग की जो प्रकाश होती है ना, लाल रंग, इसमें मैक्सिमम फोटोसिंथेसिस होता है, मैक्सिमम फोटोसिंथेसिस। और अगर हम कहें हरा रंग में क्या होता है तो मिनिमम फोटोसिंथेसिस होता है। तो हरा रंग में मिनिमम फोटोसिंथेसिस होगा और लाल रंग के प्रकाश में मैक्सिमम फोटोसिंथेसिस होगा। अगर ऑप्शन में अगर आपके पास लाल नहीं दिया हुआ है तो आप हरा ले सकते हैं, क्लियर। लाल रंग नहीं दिया है तो आप क्या ले सकते हैं? हरा रंग ले, नीला ले सकते हैं। लाल पहला ऑप्शन रखिएगा, ना हो तो नीला लीजिएगा, ठीक है। दूसरी बात, प्रकाश संश्लेषण में पहले प्रकाश का अवशोषण होता है, फिर जल का विघटन होता है, फिर इलेक्ट्रॉन का परिवहन होता है। पूरा प्रोसेस याद रहे। गुड इवनिंग भैया स्वाति। यहां पूछा है एक पौधे पर दूसरा उगने वाला पौधा कहलाता है। मैंने आज ही आपको बताया, और ये सवाल अगर आज की क्लास में कोई बच्चा जवाब ना दे पाया तो भैया लानत है, क्योंकि ये सवाल शुरुआत में ही मैंने पूरे फिगर से दिखा के कहा कि एक पौधा दूसरे पौधे के ऊपर उगेगा तो उसके पास दो तरह के जड़ होंगे, एक सपोर्टिव रूट होगा जो उसको होल्ड करेगा और दूसरा जड़ होगा जो वायुमंडल से आर्द्रता को ग्रहण करेगा। आज ही के क्लास में बताया गया जलोद्भिद, मरुद्भिद, एपीफाइट, हेलोफाइट। क्या होगा? एपीफाइट। और जिसकी जड़ें गहरी जाती हैं मरुद्भिद, इसकी जड़ क्या होती है? गहरी होती है, क्योंकि मरुस्थल में उग रहा है, पानी है नहीं, सीना चीर के जाएगा, नीचे से लाएगा। जिसकी जल छोटी है जलोद्भिद, और ये आप जानते हैं जल में उगते हैं, स्टोमेटा ज्यादा पाए जाते हैं, स्टोमेटा इसके पास क्या होते हैं? खूब ज्यादा होते हैं, ठीक है।
पूछा है एम्फीबियंस क्या है, क्या पूछा है? एम्फीबियंस क्या है? जल में निवास करते हैं, थल में निवास करते हैं, वायु में रहते हैं, जल और थल दोनों में समान रूप से रहते हैं। क्या होगा भैया, क्या होगा इसका सही जवाब दीजिएगा, बताइए। जल में निवास करते हैं शैवाल है, थल में निवास करते हैं थैलोफाइटा है। ये जल थल दोनों में जो निवास करे उसी को एम्फीबियंस कहते हैं। और पादप जगत का एम्फीबियंस ब्रायोफाइटा है, इसको कहते हैं पादप जगत का उभयचर। पादप जगत का उभयचर क्या है? ब्रायोफाइटा है। और आपको एक और बात पता होगी कि भैया मेढक जो है ये भी उभयचर ही है, मेढक भी क्या है? उभयचर ही है। चलिए, निम्नलिखित में से कौन पौधे में उत्सर्जन का एक उत्पाद नहीं है? उत्सर्जन का उत्पाद नहीं है। और आप जानते हैं उत्सर्जन में क्या होता है, तो जो हानिकारक पदार्थ होते हैं उसको बाहर निकाला जाता है। हाँ, कब तक चलेगा क्लास भैया? सत्तर क्वेश्चन की ये श्रृंखला है, सत्तर क्वेश्चन तो चलेगा ही, तिरपन क्वेश्चन और है, सत्रह क्वेश्चन और, पांच क्वेश्चन मेरे तरफ से ले लीजिएगा, पचहत्तर क्वेश्चन और चलेगा। हाँ, हिसाब MD Classes हमेशा आपको पांच एक्स्ट्रा ही देगा, कम नहीं देगा चीजें। पूछता है उत्सर्जन, टेनिन, गोद, लेटेक्स, ये सब। यूरिक एसिड जो है आप जानते हैं पादपों में नहीं है, ये जंतुओं में है। और जंतु में कौन? तो कीट यानी इंसेक्ट जो है, साथ में अगर हम कहें इंसेक्ट के अलावा बर्ड है, बर्ड, और साथ में रेप्टाइल्स हैं, इन सभी के द्वारा उत्सर्जित होता है कौन? Uric acid. जबकि जो जलीय जीव हैं ये सिक्रीट करते हैं अमोनिया को। किसको सिक्रीट करते हैं? अमोनिया को। और उभयचर और स्तनधारी ये सिक्रीट करते हैं यूरिया को। किसको सिक्रीट करते हैं? यूरिया को। तो जो यूरिया को सिक्रीट करे यूरियोटेलिक, जो अमोनिया को सिक्रीट करे अमोनोटेलिक, और जो यूरिक एसिड को सिक्रीट करे उसको कहते हैं यूरिकोटेलिक। ओके, चलिए, पूछा है निम्नलिखित में से कौन सी घटना है या कौन सी संरचना है जो प्रोकैरियोटिक कोशिका में नहीं पाई जाती है? सर जी आज, हाँ बिल्कुल आज संडे है, आज आराम कर लिया, आपको रिवीजन का समय होता है, कल मिलते हैं। ये भी जो प्रैक्टिस क्लास है इसी पर देखिए। Class time sir please reply. देखिए क्लास की जो टाइमिंग है वो बारह पी एम पर याद रखिएगा, बारह पी एम पर आपके लिए जीके जीएस होता है, वन पी एम पर आपके लिए साइंस की क्लास होती है, और थ्री पी एम पर आपके लिए हिंदी की क्लास होगी। ये टाइमिंग आपके लिए है, ठीक है।
याद रखिएगा। निम्नलिखित में से कौन सी संरचना प्रोकैरियोटिक कोशिका में नहीं पाई जाती? तो राइबोसोम प्रोटीन बनता है, राइबोसोम से प्रोटीन, और ये पाई जाती है प्रोकैरियोट यूकैरियोट में दोनों में पाई जाती है। न्यूक्लियस नहीं पाया जाता, न्यूक्लियस एब्सेंट है। अगर केंद्रक एब्सेंट है तो केंद्रक झिल्ली पाया जाएगा, नहीं पाया जाएगा। और राइबोसोम प्रोकैरियोट में बिल्कुल अच्छा है, सेवेंटी एस का राइबोसोम पाया जाएगा, और सेवेंटी एस के दो सब यूनिट है, फिफ्टी एस और थर्टी एस, ध्यान दीजिएगा बिल्कुल। ये सवाल है, डी डी टी के छिड़काव से प्रदूषित होता है, फसलों पर डी डी टी का छिड़काव होता है। हाँ, दस बजे बनाऊंगी अब रोटी, बिल्कुल भैया बना लो तुम रोटी। बताइए क्या पूछा है कि डी डी टी का फुल फॉर्म क्या है? डाइक्लोरो डाइफेनिल ट्राइक्लोरोइथेन पूछा है। इसमें क्या पूछा है कि भैया डी डी टी के छिड़काव से मृदा प्रदूषित होगा, क्या होगा? जल प्रदूषित होगा, वायु प्रदूषित होगा क्या? बोलो, क्या ये तीनों प्रदूषित होंगे या केवल वायु और मृदा, वायु और जल, क्या होगा? वायु होगा या नहीं होगा? तीनों होंगे, बी ऑप्शन क्लियर है। अगर इसमें जल और मृदा दिया होता तो वो सबसे बेस्ट ऑप्शन होता, लेकिन वायु इसने सब जगह दे दिया है, इसीलिए मृदा और जल को हमें लगाना पड़ रहा है, ठीक ना। पूछा है एक और सवाल, एफ्लाटॉक्सिन नामक विष उत्पन्न होता है किसके द्वारा? ऐसे ही एक सवाल और आता है, पेनिसिलिन नाम का एक एंटीबायोटिक है, एंटीबायोटिक ये सबसे पहले बायोटिक है, ये सबसे पहले आप जानते हैं किसने इसको पेनिसिलिन की खोज की थी? अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने इसकी खोज की थी, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने इसकी खोज की थी। और आप जानते हैं पेनिसिलिन कहां से प्राप्त होता है? पेनिसिलियम नोटेटम से, नोटेटम से प्राप्त होता है। तो ये कहां से आएगा? फंगस के द्वारा, याद रहेगा, फंगस के द्वारा। चलिए ये देखिए, ये तो सोचने वाला सवाल है। पूछा मानव शरीर के किस अंग में, ये मानव शरीर का फेफड़ा है, पूछा है किस अंग में रुधिर ऑक्सीजन युक्त होता है। देखिएगा, इधर देखिएगा, ये आपके पास बायां है, बायां हिस्से में जो ब्लड आएगा उसमें ऑक्सीजन युक्त होगा, तो बायां अलिंद में ऑक्सीजन युक्त होगा।
फेफड़ा ध्यान से देखिएगा, फेफड़ा में ध्यान से देखिएगा, इसमें दोनों होंगे, इसमें सिरा भी होगा और धमनी भी होगा, तो इसमें दोनों पाए जाएंगे, शुद्ध अशुद्ध दोनों पाए जाएंगे। चुनिएगा ध्यान से, ऐसा ना कि चुन के बैठ जाइएगा फेफड़ा। बड़ी टिपिकल सवाल बिहार पुलिस कांस्टेबल में प्रकाश जी पूछे गए थे और इसमें बहुत सारे नाम ऐसे हैं जो हमको पहली बार दिख रहे हैं। तो आप लोगों को दोस्त बता दें, किसी भी प्रकार की कोई समस्या हो, ऊपर जाके क्लास के पी डी एफ के साथ साथ आप टेलीग्राम चैनल एमडी क्लासेज के टेलीग्राम चैनल पर आप जुड़ जाइएगा। M D classes official Telegram channel से आप जुड़ सकते हैं। इसके अलावा अगर आप साइंस से रिलेटेड कोई क्वेरी हो तो आप अभिषेक सर एमडी क्लासेस भी से भी जुड़ सकते हैं। यहां से भी आप डायरेक्ट किसी भी प्रकार की कोई समस्या साइंस से रिलेटेड हो आप पूछ सकते हैं। पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा युग्म नहीं है? Parathormone osteoporosis, Taenia solium taeniasis, Plasmodium malaria और कुष्ठ रोग साल्मोनेला टाइफी या साल्मोनेला। सर मेरा सही है, पढ़ाओ रिवीजन भी हो जाएगा। अच्छा, थोड़ा सा मैसेज लिखते वक्त सोचा कीजिए कि आदेश दे रहे हैं कि रिक्वेस्ट कर रहे हैं। रिक्वेस्ट कर रहे हो तो प्लीज या पढ़ाइए सर जी, कुछ ऐसे पढ़ाओ, इधर आओ, ठीक ना। थोड़ा सोच के बोलिए कि कुष्ठ रोग अगर हम कहें तो लेप्रोसी होता है, और लेप्रोसी का मतलब जो है मेरे भाई ये होता है माइकोबैक्टीरियम लेप्री से। किससे होता है? माइकोबैक्टीरियम लेप्री नाम के आप जानते होंगे, एक बैक्टीरिया है, बैक्टीरिया से होता है कुष्ठ रोग। और इसके इलाज की जो प्रणाली है उसको एम डी टी बोलते हैं। तो साल्मोनेला जो है गलत है, ये कुष्ठ इससे होगा, टाइफाइड होगा। क्लियर। अब यहां पर पैराथार्मोन ऑस्टियोपोरोसिस, पैराथार्मोन जो है पैराथायराइड ग्लैंड से सिक्रीट होता है और इससे सिक्रीट होता है, इसमें कैल्सीटोनिन भी होता है और ये भी होता है, तो ये कैल्शियम के लेवल को मेंटेन करता है, तो ये बीमारी सही है, कोई गलत नहीं है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। हाँ गुड़िया, चलिए नेहा जवाब दीजिए इस सवाल का। इस सवाल का जवाब क्या होने वाला है? पूछा है मियासिस के लिए कौन सा कथन सही है। मियासिस का मतलब होता है अर्धसूत्री विभाजन, ध्यान दीजिएगा। और अर्धसूत्री विभाजन, देखिए बायोलॉजी और फिजिक्स केमिस्ट्री तीनों स्ट्रांग होना चाहिए। और अर्धसूत्री विभाजन एक कोशिका को कितने कोशिकाओं में बांटता है? चार कोशिकाओं में बांटता है। कितने कोशिकाओं में बांटता है? चार कोशिकाओं में। तो मियासिस वन समसूत्री विभाजन है, मियासिस टू अर्धसूत्री विभाजन है, मियासिस टू अर्धसूत्री विभाजन है। तो मियासिस वन और मियासिस टू जो है ना, यही अर्धसूत्री विभाजन होता है। और इसका उदाहरण जो है स्पर्म का निर्माण, एग का निर्माण, आप जानते हैं परागकण का निर्माण, ठीक ना, और आप जानते हैं एग प्लांट में भी एग बीजांड जो होता है उसका निर्माण। इसका सही जवाब यही है, ठीक है। एक सवाल और है, अब तो आखिरी दस सवाल बचे हैं। मानक तापमान और दाब पर किसी द्रव की प्र, हाँ, मात्रा प्रति इकाई आयतन को क्या कहते हैं, ये आप जान के बताइए क्या होगा। सर जी आप बहुत बढ़िया पढ़ाते हैं, बहुत बहुत धन्यवाद भाई, अगर आपको समझ में आया हो तो। एक बात ध्यान दीजिएगा, मैंने आपको एक ट्रिक दिया था, मैंने कहा था बात, बात से एक ट्रिक दिया था, किसी को याद है? जबरदस्त ट्रिक था। मैंने कहा था बात से बायल का नियम होता है, अतः से होता है ताप नियत। बोलिए भैया ये ट्रिक याद है? बायल का नियम ताप नियत। मैंने कहा था कि बायल के नियम में अगर ताप नियत होगा तो दाब जो होगा वो व्युत्क्रमानुपाती होगा आयतन के, ये बात याद है ना? तो पीवी बराबर, मैंने कहा था कि फार्मूला बनता है P one we one बराबर पी टू we to का। बोलिए भैया राधे राधे, क्लियर हुआ? ये सवाल अलग है, ये तो कह रहा है कि तापमान और दाब पर किसी द्रव की प्रति इकाई आयतन को द्रव्यमान का घनत्व कहते हैं। द्रव्यमान बटा आयतन को हम घनत्व कहते हैं। आपेक्षिक भार, आपेक्षिक घनत्व का कोई मात्रक नहीं होता है। जब भी हम आपेक्षिक लगाते हैं उसका कोई भी द्रव्यमान नहीं होता है मेरे लाल नेहा, याद रखिएगा श्रेया कि क्या होगा, कहा कि तापमान और दाब क्या कर दिया गया, मानक है, द्रव की मात्रा प्रति इकाई आयतन, मास अपान वॉल्यूम क्या कहलाएगा, डेंसिटी कहलाएगा। चलिए, गिरती हुई जल की बूंदें गोल बन जाती हैं, इसका जवाब जितने लोग आज की क्लास में बैठे हैं हर एक इंसान से रिक्वेस्ट है कि सबके कमेंट आए कि सही जवाब क्या है। अगर ये क्वेश्चन आपका कॉन्सेप्ट इसमें अगर क्लियर है तो भैया अफसोस होगा मुझे। चलिए, हाँ सर आपकी पहली क्लास एक बजे दोपहर में होती है, बिल्कुल बिल्कुल आराधना जी। हाँ, क्या होगा इसका सही जवाब? हर एक ऑप्शन आना चाहिए सही जवाब। अगर इसका सही जवाब पृष्ठ तनाव है तो पृष्ठ तनाव का मात्रक होता है फोर्स अपान परपेंडिकुलर लेंथ, हाँ लेंथ होता है, यानी न्यूटन पर मीटर होता है। सही जवाब इसका पृष्ठ तनाव होगा। बोलिए क्लियर है सभी को? क्लियर है? आसान बना दूंगा पूरे साइंस को, मैं कह रहा हूं बिल्कुल आप डरे। देखिए मैं ये देखिए दो ऑप्शन होती हैं, मैं ये कह रहा हूं साइंस से रिलेटेड दो चीजें हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि साइंस मैं आपको पूरी तरह से समझा दूंगा, मैं ये जरूर कह रहा हूं कि अगर मैं मेरे से पढ़कर साइंस समझ में नहीं आई ना तो फिर आपको भारत में कोई और नहीं समझा सकता। मैं ये नहीं कह रहा हूं कि मैं आपको साइंस पूरी तरह से समझा दूंगा, लेकिन मैं ये इतना कह रहा हूं अगर मेरे से पढ़ने के बाद अगर साइंस आपको नहीं आती है तो फिर आपको साइंस नहीं समझ में आने वाली है। तो एकदम बेसिक से जो लक्ष्य बैच आपके पास आया हुआ है, एकदम बेसिक से साइंस मैंने उसमें उठाया हुआ है। और पृष्ठ तनाव के चलते बूंदें गोल हो जाती हैं। आप जानते हैं पृथ्वी गोल है, सूर्य गोल है, हर एक वस्तु गोल इसलिए होती है। तो force upon perpendicular length newton per metre, ये मात्रक होता है किसका? पृष्ठ तनाव का, याद रखिएगा। चलिए आगे चलते हैं। पूछा है यथार्थ दाब निम्नलिखित में से किसके बराबर होता है? ये जवाब दीजिए, तब तक हम भी थोड़ा पानी पी लेते हैं। बताइए क्या होने वाला है। पूछा है यथार्थ दाब, अब जानते हैं दाब को मानते हैं बैरोमीटर से, गाज दाब माइनस वायुमंडलीय दाब, गाज गेज दाब बोलते हैं। तो यहां पर जब भी आप यथार्थ दाब निकालना है तो जो दाब आया उसमें वायुमंडलीय दाब को जोड़ दो, वायुमंडलीय दाब को जोड़ दो, तभी यथार्थ दाब आया। वास्तविक दाब कितना है, वायुमंडल का दाब तो है ही। तो सारे सवाल आपने देखे। किसी जल पूछ रहा है, ये सवाल देखिएगा, किसी जल निमग्न पृष्ठ पर परिणामी बल जिस बिंदु पर कार्य करता है क्या कहलाता है? आप बताइए। इसका उत्प्लावन केंद्र होगा, गंभीरता केंद्र होगा, गंभीरता नहीं गुरुत्व केंद्र होगा। ये सेंटर ऑफ ग्रेविटी और सेंटर ऑफ ग्रेविटी, भैया दो ऑप्शन यहाँ पे गड़बड़ हुए हैं, आप देखिएगा, ठीक ना। चलिए इंग्लिश को ही देख के जवाब दे दीजिए। सेंटर ऑफ बायोसी जिसने जवाब दिया होगा मेरे हिसाब से वही सही होगा, ठीक ना। जब भी आप किसी वस्तु को पानी में तैराते हैं तो तैरने वाली वस्तु के ऊपर पानी के द्वारा एक बल लगाया जाता है, वही उत्प्लावन बल है। वो उत्प्लावन बल उत्प्लावन केंद्र पर कार्य करता है, जिस वजह से बाकी वस्तुएं तैर रही होती हैं। एक और सवाल है, देखिए हर एक चैप्टर को मैंने टच किया है, विद्युत को टच किया, प्रकाश को टच किया, हीट को टच किया, ओम के नियम को टच किया, मोशन को टच किया। अगर केमिस्ट्री में चले तो हमने पीरियाडिक टेबल को टच किया, एटॉमिक स्ट्रक्चर को टच किया, एटॉमिक मॉडल को टच किया, हमने रेडियोधर्मिता को टच किया। बायोलॉजी में चले तो सेल बायोलॉजी को टच किया, आपने देखा कि प्लांट किंगडम, एनिमल किंगडम को टच किया। अब सत्तर क्वेश्चन में कितनी जगह चीजें जा सकती हैं, हर जगह से उठा के दी गई हैं। पूछा है, इसका जवाब दीजिएगा, क्या होगा? उत्प्लावकता निम्नलिखित पर निर्भर करती है, दाब जिसके द्वारा द्रव विस्थापित होता है, विस्थापित द्रव का भार, द्रव की विस्कोसिटी, विस्कोसिटी का मतलब श्यानता होती है, और यहां पर पूछा है द्रव की संपीड़िता। ये क्वेश्चन आपको जवाब देना है, क्या इसका सही जवाब बनेगा। उत्प्लावकता निम्नलिखित में से किस पर निर्भर करता है? द्रव की संपीड्यता, श्यानता, जितना गाढ़ा द्रव होगा उतना ही उत्प्लावक बल होगा। दाब जिसके द्वारा द्रव विस्थापित होता है, ये तो सही है। विस्थापित द्रव का भार, ये भी सही है। द्रव की संपीड्यता, यहां पर मेरे हिसाब से आपको लग रहा है क्या विस्थापित द्रव का भार नहीं होगा क्या?
इस सवाल का जवाब मेरे हिसाब से द्रव की संपीड्यता होनी चाहिए, कंप्रेसिबिलिटी ऑफ लिक्विड होना चाहिए, ठीक ना। बाकी ये तीनों तो होना ही चाहिए, ठीक है। इस क्वेश्चन को एक बार आप भी देख लीजिएगा, मेरे हिसाब से ये होना चाहिए। यहां पर एक सवाल पूछा हुआ है, नियत आयतन पर गैस के इकाई द्रव्यमान का तापमान एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाने के लिए आवश्यक उष्मा की मात्रा क्या होती है, क्या कहते हैं उसको, आवश्यक उष्मा की मात्रा। अब ये सवाल देखिएगा, ऐसे ही हम उष्माधारिता में पढ़ते थे, एक सवाल पढ़ते थे उष्माधारिता किसे कहते हैं, तो हम कहते थे किसी वस्तु का तापमान बढ़ाने के लिए आवश्यक उष्मा की मात्रा उष्माधारिता कहलाती है। बाद में हमने आपसे पढ़ा है विशिष्ट उष्माधारिता क्या है, तो हमने कहा विशिष्ट उष्माधारिता एक किलोग्राम की वस्तु का तापमान एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाने के लिए आवश्यक उष्मा की मात्रा है। बाद में हमने आपसे मोलर विशिष्ट उष्माधारिता पढ़ाया, तो हमने कहा कि सी बराबर एक मोल गैस का तापमान एक डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ाने के लिए आवश्यक उष्मा की मात्रा। यहां पर पूछा है नियत आयतन पर गैस के इकाई द्रव्यमान का तापमान एक डिग्री सेंटीग्रेड, तो विशिष्ट उष्मा कौन सी कहलाएगी, नियत आयतन पर कहलाएगी तो सीवी कहेंगे, नियत दाब पर कहलाएगी तो सीपी कहेंगे। तो यहां नियत आयतन है तो क्या कहलाएगी कि भैया नियत आयतन पर, यानी ऑप्शन नंबर ए कहलाएगी। क्लियर। चलिए भैया लास्ट के पांच क्वेश्चन थोड़ा तेजी से लेकर चलते हैं। पूछा है सुरक्षा वाल्व क्या करता है, चार ऑप्शन आपके सामने है। बॉयलर के भीतर भाप का दाब जब कार्यचालन दाब से अधिक हो जाए तो भाप को बाहर निकालना, बॉयलर के भीतर जल स्तर को इंगित करना, भाप बॉयलर के भीतर भाप का दाब मापना। What is the right answer of this question, क्या होगा? आप इंग्लिश में भी जवाब देख लीजिए, हिंदी में भी देख लीजिए, क्या होगा इसका सही जवाब। बहुत बढ़िया, लाइक आपने तीन सौ के पार कर दिया है, धन्यवाद सभी को। बी फास्ट, क्या होगा इसका सही जवाब? सुरक्षा वाल्व बॉयलर के भीतर भाप का दाब जब कार्यचालन दाब से अधिक हो जाए, सीधी सी बात ऑप्शन नंबर ए। चलिए ना नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा है, पदार्थ का वह गुण जिसके कारण उसमें विरूपण स्थायी तौर पर रह जाता है क्या कहलाता है, क्या कहलाता है? देखिए आघात वर्धनीयता का गुण जो होता है ना, ये पीटने पर फैल जाना, और सबसे अधिक आघात वर्धनीय धातु कौन सी है? सोना है। तो इसको कहते हैं सर्वाधिक आघात वर्धनीय भी है और सर्वाधिक तन्य भी है, सर्वाधिक तन्य और सर्वाधिक आघातवर्धनीय, ये दोनों है। तन्यता का गुण आप जान रहे खींचने पर बढ़ने की डक्टिलिटी है, भंगुरता का गुण, ए ऑप्शन यहां पर क्लियर होगा। स्थायी तौर पर विरूपण हो जाता है, डक्टिलिटी।
ब्रिटलनेस, भंगुरता। और यहाँ यहाँ पर देखिएगा ए ऑप्शन यहाँ पे बनेगा, एक बार हम भी इसको कंफर्म कर लेते हैं, ठीक ना। ए ऑप्शन के जगह पे, भंगुरता के जगह पे इसका सही ऑप्शन डक्टिलिटी लगाइएगा। ब्रिटलनेस जो है देखिएगा, ब्रिटलनेस का मतलब ये है और डक्टिलिटी का मतलब ये है। डक्टिलिटी का मतलब खींचने पर फैल जाना, तो जब आप जैसा बल लगा दिए तो विरूपण बल ही है, यह इसका विरूपण बल ही है, इसीलिए विरूपण अस्थायी तौर पर किसके द्वारा होगा, तो डक्टिलिटी के द्वारा होगा। भंगुरता का मतलब होता है एक लिमिट से ज्यादा लगाने पर भंगुर हो जाना, यही अंतर है दोनों में, तो ध्यान से इसको करिएगा। चालक का प्रतिरोध आर किस पर होता है बराबर, तो रोयल अपान ए पर, ध्यान से पढ़ के करिए। पदार्थ के प्रतिरोधकता के समानुपाती प्रतिरोधकता, यह है सही बात है। अनुप्रस्थ परिच्छेदी क्षेत्रफल के व्युत्क्रमानुपाती, ये भी सही बात है। लंबाई के समानुपाती, ये भी सही बात है। चालक का प्रतिरोध होता है इसकी लंबाई के समानुपाती, सही है। अनुप्रस्थ परिच्छेद क्षेत्रफल के व्युत्क्रमा उत्क्रमानुपाती मतलब व्युत्क्रम, इनमें से कोई नहीं, इनमें से सभी होना चाहिए था मेरे हिसाब से, ठीक ना, इनमें से सभी होना चाहिए था। चालक का प्रतिरोध होता है प्रतिरोधकता के समानुपाती, इनमें से सभी होना चाहिए। आप बताएं क्या होना चाहिए? हाँ, इनमें से सभी होना चाहिए ना, क्लियर है, पढ़िए। डी होना चाहिए, चारों होना चाहिए था ना। हम्म निम्नलिखित की कार्यप्रणाली पीजो इलेक्ट्रिक प्रभाव का प्रभाव किसमें किया जाता है? Loud speaker, microphone, amplifier. उनसठ नंबर क्वेश्चन, सही जवाब क्या बनेगा एक बार देख लीजिए। पीजो इलेक्ट्रिक प्रभाव क्या होता है? पीजो इलेक्ट्रिक प्रभाव देखिएगा, पीजो इलेक्ट्रिक प्रभाव जो है ये इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइसेज में काम करते हैं, जहां पर ट्रांजिस्टर डायोड लगाए जाते हैं, यानी इसका सभी जब सही जवाब जो है माइक्रोफोन भी है, जहां पर ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है। यहाँ विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में और यहाँ पे सिग्नल की वैल्यू को बढ़ा दिया जाता है, यानी इसका सही ऑप्शन जो है डी है। और ये एक तरह से आज का आखिरी सवाल सत्तर है। स्थायी चुंबक को जब दो भागों में तोड़ा जाता है, देखिएगा स्थायी चुंबक को जब दो भागों में तोड़ा जाता है तो चुंबकीय क्षेत्र क्या होता है? आप जानते हैं दो विपरीत चुंबकीय क्षेत्र जो होते हैं डेवलप हो जाते हैं, इधर भी नॉर्थ इधर भी साउथ। प्रत्येक भाग में एक दक्षिण और एक उत्तरी ध्रुव होगा, प्रत्येक भाग में केवल एक ही ध्रुव होगा। गलत गलत गलत, ऑप्शन नंबर बी सही। जितनी भागों में तोड़ोगे विपरीत ध्रुव पैदा होते जाएंगे। जब भी आप चुंबक को तोड़ोगे विपरीत ध्रुव क्या होते जाएंगे, पैदा होते जाएंगे। ये इसका सही जवाब बनेगा। क्लियर, कोई डाउट तो नहीं है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
सत्तर क्वेश्चन हो चुका है, चार क्वेश्चन और कराते हैं, जिसको जाना है जा सकता है। विद्युत परिपथ में निम्नलिखित मापने के लिए अमीटर का प्रयोग किया जाता है। किसको मापने के लिए अमीटर का प्रयोग किया जाता है विद्युत परिपथ में? हाँ जल्दी बताना है। सत्तर क्वेश्चन हमने डेढ़ घंटे में आपको दिया है। क्या होगा? धारा को। अमीटर किसको मापता है? धारा को। वाट मीटर किसको मापता है? पावर को। वोल्टता को क्या मापता है? वोल्ट मीटर मापता है। और ऊर्जा को आप जानते हैं कैलोरी मीटर मापता है। कैलोरी मीटर किसको मापता है? ऊर्जा को। सही जवाब यहां पर क्या है? धारा है। गैल्वानोमीटर क्या मापता है? गैल्वानोमीटर ये धारा की उपस्थिति को मापता है, धारा की उपस्थिति को मापता है। तो चीजों को ध्यान से देखिएगा। चलिए पूछा है उच्च तापमान निम्नलिखित द्वारा नापे जाते हैं। उच्च तापमान निम्नलिखित के द्वारा नापे जाते हैं, पारा के थर्मामीटर के द्वारा। उच्च तापमान पारा के थर्मामीटर जो होते हैं आप जानते हैं चालीस डिग्री या माइनस चालीस डिग्री से आप समझते हैं दो सौ डिग्री सेंटीग्रेड तक का तापमान मापा जा सकता है। डॉक्टरी थर्मामीटर अलग होता है और पारा का थर्मामीटर अलग होता है। एक और पूछा है, हाँ, प्लेटिनम प्रतिरोध, ताप विद्युत पायरोमीटर, इसमें पायरोमीटर से द्वारा जो है ना बहुत ज्यादा उच्च तापमान मापा जाता है। हाँ, विकिरण पर आधारित है। चलिए शुभ रात्रि। अच्छा जी, बस तीन क्वेश्चन और है। पूछा है मानव शरीर से गुजरने वाली धारा, ये क्वेश्चन बिहार पुलिस कांस्टेबल में रिपीट किया है बाबू। पूछा है मानव शरीर से गुजरने वाली धारा का परिमाण यदि निम्नलिखित में हो तो, हाँ आप जानते हैं जब चोट लगती है तो धारा आपके हाथों में कई कई बार दीवार वाल से टकरा जाता है हाथ, तो धारा कुछ हाथ में चलने लगती है, तो उसकी मान उसका कितना है? आठ से पंद्रह मिली एम्पियर। क्लियर है? चलिए तो अगले सवाल पे चलते हैं, दो सवाल और कराएंगे। विद्युत माप यंत्रों में विद्युत ऊर्जा निम्नलिखित में से किसमें रूपांतरित होती है? तिहत्तर का सही जवाब क्या होगा? चौहत्तर का। विद्युत माप यंत्रों में पूछा इलेक्ट्रिकल मेजरिंग डिवाइस में किसमें रूपांतरित होती है? विद्युत माप यंत्रों में उष्मा ऊर्जा में। किसमें जाती है? उष्मा ऊर्जा में। चलिए तो आखिरी आपके सामने है और इस सवाल का जवाब आप दे दीजिए, इसके आगे सवाल नहीं होंगे। आज सत्तर सवाल की श्रृंखला यहीं पे समाप्त होगी, जिसमें पांच सवाल एक्स्ट्रा आपको दिए गए। चंद्रमा के पृष्ठ पर अंतरिक्ष यात्री एक दूसरे से बात क्यों नहीं करते? क्यों नहीं करते? क्योंकि ध्वनि तरंगों का अवशोषण हो जाता है, क्योंकि ध्वनि तरंगे निर्वात में आगे नहीं बढ़ पाती। क्या होगा इसका जवाब? क्योंकि चंद्रमा के पृष्ठ के समीप तापमान बहुत अधिक होता है। इनमें से सभी सही जवाब क्या होगा? क्वेश्चन नंबर पचहत्तर, सभी लोग जवाब दें। राहुल, हाँ, रिंकी जी, क्या होगा? सी बी डी। याद रखिएगा ध्वनि तरंग के लिए माध्यम चाहिए। ध्वनि तरंग के लिए क्या चाहिए? माध्यम की आवश्यकता होती है।
और माध्यम में ही अनुदैर्ध्य तरंगे संचरित होती हैं। तो पूछा है यहां पर ध्वनि तरंगे निर्वात में आगे बढ़ नहीं सकती क्योंकि माध्यम नहीं है, क्योंकि यहां पर कोई माध्यम उपस्थित नहीं है। परमहंस बिल्कुल याद रहेगा। चलिए आगे चले, इसी के साथ आज का ये सेशन यहीं पर समाप्त होता है। उम्मीद करते हैं आपको सारी चीजें समझ में आई होंगी। अगर आप हमारे यहाँ बिहार पुलिस कांस्टेबल के लिए डेडिकेटेड एक ऐसे बैच से जुड़ना चाहते हैं जो बिल्कुल जिसमें एडमिशन का मतलब सिलेक्शन अगर मन से आप पढ़ दें तो जिसमें सुबह साढ़े आठ बजे साइंस की क्लास, दस बजे इतिहास की क्लास, तीन बजे तीन बजे कह रहे चार बजे भूगोल की क्लास शुरू होगी और दो बजे आपके लिए करंट अफेयर की क्लास शुरू होगी और बिहार स्पेशल जो है जुलाई अंतिम सप्ताह से शुरू होंगे। और बहुत सारी चीजें जो हैं जैसे रिकॉर्डेड फॉर्म में गणित है, हिंदी है, अंग्रेजी है, पॉलिटी है और अर्थशास्त्र, ये कुछ रिकॉर्डेड फॉर्म में आपके एग्जाम जल्दी है इस संदर्भ में कुछ लाइव दोनों चीजें आपको मिल रही हैं। मात्र इस समय तीन सौ निन्यानवे में है। कोई समस्या हो तो आप इस नंबर पे मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। चलिए हमारे ऐप को इंस्टॉल करने के लिए गूगल प्ले स्टोर पे जाइए, MD Classes का ऑफिशियल एप्लीकेशन इंस्टॉल कीजिए, पेड कोर्सेज में जाइए, आपको लक्ष्य बैच मिल जाएगा। इसके अलावा आप जानते हैं कि हमारे यहाँ एप्लीकेशन में बहुत सारे बुक्स हैं, डेली क्विजेज हैं, फ्री टेस्ट हैं, फ्री कोर्स है, बहुत सारी चीजें और अवेलेबल हैं। अगर आप इस बैच के अलावा कुछ देखना चाहते हैं तो देख सकते हैं। चलिए चलिए तो इसी के साथ आज का ये सेशन समाप्त करते हैं। अगर किसी तरह की कोई और समस्या होगी तो जरूर बताइएगा। अगर हमसे किसी बात की क्वेरी होगी तो अभिषेक सर MD Classes के टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइएगा, यहां पर सारी बातें आपकी सॉल्व हो जाएंगी। Thank you so much सभी को। उम्मीद करते हैं आज का सेशन आपको पसंद आया होगा। अगर आज का सेशन सभी को पसंद आया है तो एक बार वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। दोबारा कल मुलाकात होगी दोपहर में एक बजे। रेलवे पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं तो बारह बजे आपके लिए जीके जीएस विशाल सर के द्वारा पढ़ाया जाता है, जबरदस्त और एकदम वीके का जीके अंदाज में। और तीन बजे हिंदी की क्लास भी कल से होगी। तो चलिए जय हिंद सभी को, मस्त रहिए, जबरदस्त रहिए। और कल सुबह बिहार पुलिस कांस्टेबल के लक्ष्य बैच के सारे स्टूडेंट्स जिनकी संख्या जो है लगभग हजारों में है, तीन हजार के करीब है, उन सभी से निवेदन है कि भैया सुबह साढ़े आठ बजे आ जाइएगा। कल साइंस में केमिस्ट्री की क्लास लाइव होनी है। Thank you so much, मस्त रहिए, जबरदस्त रहिए।